खोल दे पंख मेरे कहते हैं परिंदे, अभी और उड़ान बाकी है। खोल दे पंख मेरे कहते हैं परिंदे, अभी और उड़ान बाकी है। जमी नहीं है मंजिल मेरी, अभी पूरा आसमान बाकी है। नमस्कार, मैं मिथुन यादव आप सबों का CGSI के स्पेशल बैच में Competition Community पर स्वागत करता हूं। गाइस, एक बहुत ही उम्दा टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, जिस टॉपिक का नाम होगा टाइम एंड work. समझिएगा, time and work and pipe and cistern, ये दोनों टॉपिक गाइज एक ही कॉन्सेप्ट पर आता है, ये डिटेल बात करते हैं। और जिस लेवल के क्वेश्चन आपके CGSI में आ सकता है, ये हम इसको डिटेल में देखते हैं। मुझे उम्मीद है कि सेशन के देखने के बाद CGSI के प्रीलिम्स में कोई भी क्वेश्चन आपसे गलत तो नहीं होगा, ये मैं पूरा गारंटी दे सकता हूँ। ठीक है, चलिए ज़्यादा वक्त ना लेते हुए गाइज शुरू करते हैं। जल्दी से वीडियो का गाइज शेयर अपने दोस्तों तो जरूर शेयर करिए, क्योंकि आप देख पा रहे हैं एक सीरीज में आपको वीडियो मिल रही है। ठीक है, और वीडियो की क्वालिटी क्या वो आपको देखने के बाद बिल्कुल समझ में आ गया होगा। अभी तक जो सोल्यूशन देने का जो हमारा तरीका रहा है वो बिल्कुल अलग रहा है। ठीक है, तो आप बिल्कुल हेल्प कर सकते हैं अपने दोस्तों, तो अपने भाई बहन भी कोई अगर तैयारी कर रहे हैं अलग अलग जगह पर रह करके, जरूर आप Competition Community की वीडियो को शेयर करिएगा। ठीक है, चलिए गाइस, कई सवाल उठ रहे होंगे सर जो टॉपिक आप पढ़ाने जा रहे हैं टाइम एंड work, उस टॉप उसमें क्या क्या टर्मोलॉजी का इस्तेमाल होगा। जैसे मैं मेरी पढ़ाने का तरीका भी है, पहले हम टर्मोलॉजियों पे बात करते हैं कि किन किन टर्मोलॉजी का इस्तेमाल इस टॉपिक में होगा और उससे हम थोड़ा सा कंफर्ट वे में क्या करें, फेस करें उसको। ठीक है, देखिए पहले हम टाइम एंड work की बात करेंगे, जिसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसके बाद हम लोग क्या करते हैं पाइप एंड सिस्टम पे बात करेंगे। तो सर पहले टाइम एंड work, उसके बाद हम लोग पाइप एंड सिस्टम पे बात कर रहे होंगे। चलिए टाइम एंड work को थोड़ा सा डिटेल में कवर अप करते हैं। अगर आप में से ज़्यादातर बच्चे को टाइम एंड work समझ में आ गया, इसका मतलब है कि आपको पाइप एंड सिस्टम भी समझ में आएगा, ये मेरी गारंटी है। ठीक है सर, इस, इस टॉपिक में सबसे जो पहला होगा एक रूल मैं आपको बताने जा रहा हूँ। उस रूल के अंदर जितनी टर्मोलॉजी का इस्तेमाल हो रहा है उस टर्मोलॉजी को अगर आप बारीकी समझ जाएंगे तो किसी भी क्वेश्चन में कोई तकलीफ नहीं होगी, इवन उससे बाहर कोई टर्मोलॉजी का इस्तेमाल टाइम एंड work के इतिहास में नहीं होगा। ठीक है, चलिए सर क्या पढ़ाने जा रहे हैं, हमारे ध्यान सुनिएगा। पहला एक रूल पढ़ रहे हैं हम लोग टाइम एंड work के अंदर। इस रूल में जितनी टर्मोलॉजी है वही से वही क्या करेगा, धीरे धीरे आपको आगे लेकर के चलता रहेगा। सर पहली time time and work, ठीक है, देखिए chain rule, time and work के अंदर एक रूल पढ़ेंगे हम लोग, चेन रूल। सर ये रूल है क्या, हम लोग कुछ वेरिएबल्स के बीच में रिलेशन को एस्टेब्लिश करेगी। आइए रूल को देखते हैं हम लोग एक बार, क्या है सर, देखिएगा रूल है M one D one H one E one upon W one equal to M two D two H two E two upon W two. Guys यही एक हमारा क्या रूल है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, चेन रूल बोलते हैं। क्या बोलते हैं गाइस हम लोग इसको चेन रूल बोलते हैं। ठीक है, सर इसमें तो टोटल पाँच टर्म का इस्तेमाल हुआ। हम बोले बिल्कुल सही सोचा आप। आइए इन पाँचों टर्म के बारे में आपको बताते हैं, तब जाकर के आपको चीज़ें धीरे धीरे समझ में आने लग जाएगा। बिल्कुल बेसिक से पढ़ा रहे गाइज, मैं उम्मीद करूंगा वैसे बच्चे जो पहली बार भी अगर एसआई की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसको कोई तकलीफ नहीं जाएगी, ठीक है। चलिए सर, ये एम जो टर्म है इसका मतलब क्या होता है? हम बोले देखिएगा इसका मतलब होता है नंबर ऑफ वर्कर्स, ठीक है, नंबर ऑफ वर्कर्स, क्योंकि यहाँ पर काम करने के लिए कोई दस, दस, दो लोग आएंगे, पांच लोग आएंगे, है ना। तो जो ऐसा गाइस यहाँ पे क्या होगा, वर्कर की संख्या को हम लोग एम से डिनोट करेंगे। फिर बोलेंगे सर ये वर्कर क्यों बोल दिए, तो हम बोले वर्कर इसलिए हमने बोला क्योंकि यहाँ पर काम करने के लिए मैन भी आएंगे, वुमेन भी आएंगे, बॉयज भी आएंगे, कोई चाइल्ड भी आएगा, तो उसको अलग-अलग नाम से पुकारना थोड़ा सा टफ होगा आपके लिए। इस वजह से हमने सीधा ये वर्कर बोल दी, समझ जाना जो व्यक्ति काम करने के लिए आएगा, है ना, उसकी एग्जैक्ट संख्या को किससे दिखाएंगे हम लोग, एम से। बहुत बढ़िया। आइए सर ये डी क्या होता है, हम लोग डी दिखाते हैं guys number of working days. Number of working days का मतलब कितने दिन वो काम किए, ठीक है सर, दस दिन किए या पाँच दिन किए गाइज या चार दिन किए, जितने दिन काम करेंगे उस काम की जो नंबर होंगे उसी को हम लोग बोलते हैं नंबर ऑफ वर्किंग डेज। चार दिन काम किया तो यहाँ पर डी जो है सो चार हो जाएगा, ठीक है सर। ये एच क्या है बोलिएगा क्या, हम बोले एच जो है गाइज समझिएगा, ये एच है नंबर ऑफ वर्किंग आवर्स। क्या है गाइज, नंबर ऑफ सर ये वर्किंग आवर्स, समझिए सर ये वर्किंग आवर्स। हम बोले हाँ, देखिए अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस की वर्किंग आवर्स अलग अलग होती है, कोई आपको आठ घंटा काम कराती है, कोई नौ घंटा, कोई बारह घंटा, वो डिपेंड करता है अलग ऑर्गेनाइजेशंस पे। तो ये वर्किंग आवर्स अलग अलग जगह का वेरी कर जाती है, इस वजह से इस टर्म को आपको शामिल यहाँ पे करनी होगी, ठीक है सर। ये तीनों बारे में हमें क्लियर हो गया। ये सर ये ई जो है ना, ये ई, ई को बोलते हैं हम लोग गाइस एफिशिएंसी, हिंदी में इसको बोलते हैं दक्षता। क्या बोलते हैं गाइस हम लोग इसको, हिंदी वाले बच्चे लिख लीजिएगा दक्षता, ठीक है। आप में से ज्यादातर बच्चे को ये डाउट होगा सर दक्षता का मतलब क्या होता है। हम बोले simple भाषा में समझिएगा, व्यक्ति का जो है सो काम करने की रफ्तार को ही क्या बोलते हैं हम लोग, एफिशिएंसी बोलते हैं, यानी दक्षता बोलते हैं। सर इसको और simple भाषा में समझा सकते हैं क्या? हम बोले हाँ, किसी भी व्यक्ति के द्वारा एक दिन में किया गया कार्य जो होती है गाइज वो क्या होती है, हमारा एफिशिएंसी होती है। अगर एक दिन में आप चार काम कर रहे हैं मतलब आपकी एफिशिएंसी कितनी है गाइज, चार है। अगर एक दिन में आप पांच काम कर रहे हैं इसका मतलब आपकी एफिशिएंसी कितनी है, पांच है, ठीक है। उम्मीद करते हैं बात क्लियर होगा। सिर्फ डब्ल्यू क्या है, हम बोले डब्ल्यू का मतलब होता है कार्य यानी work होता है, आपने कितना work किया इसकी जो संख्या है उसको हम लोग डब्ल्यू से दिखाएंगे। ये पांचों टर्मोलॉजी को आप बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, उम्मीद करते हैं यहाँ तक एक सवाल क्लियर रहा होगा। एक सवाल अब उठ रहा है सर मन में कि ये जो चेन रूल आपने पढ़ा दिया सर, हम टर्मोलॉजी को समझ गए, लेकिन एक बात अभी भी आप नहीं बताए हैं, ये हमारा टर्म क्या है कि ये बात है कि ये चेन रूल हम लगाएंगे कैसे, किसी क्वेश्चन को यहाँ से पढ़ेंगे और पढ़ के ये हमारे दिमाग में ख्याल कैसे आएगी कि यहाँ पर चेन रूल लगेगी या कोई और रूल लगेगा। हम बोले हाँ बहुत अच्छा सवाल था, जवाब सुनिएगा और लिख लीजिएगा। अगर किसी क्वेश्चन को अगर पढ़ते हैं वहां पे वर्कर की संख्या गाइज अगर एक से ज्यादा है, अगर वर्कर की संख्या एक से ज्यादा है तो वहां पे क्या कौन सी रूल लगाएंगे हम लोग, चेन रूल लगाएंगे। बात क्लियर है क्या? अगर वर्कर की संख्या एक से ज्यादा होगा किसी क्वेश्चन में तो वहां पे चेन रूल लगेगी। एक सवाल और उठ रहा होगा, सर ये क्या इस रूल की कोई कंडीशन या लिमिटेशंस भी है क्या? हम बोले हाँ बिल्कुल है। आइए उस लिमिटेशन और कंडीशन के बारे में थोड़ा सा चर्चा हम लोग कर लेते हैं। यहां तक आप उम्मीद करते हैं स्क्रीनशॉट लिए होंगे, इसको जल्दी से मैं रफ करने जा रहा हूं और जो नहीं लिए होंगे फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ध्यान सुनिएगा, ठीक है, ध्यान सुनिएगा। सर ये लिमिटेशंस क्या है समझिएगा, ये लिमिटेशंस क्या है समझते हैं। सर लिमिटेशन ये है कि इन पांच टर्मोलॉजी में से मिनिमम आपके पास दो टर्म होनी चाहिए तभी आप चेन रूल लगा पाएंगे। सर ये दो टर्म है, तीन होगा तो चलेगा? हम बोले बिल्कुल चलेगा, लेकिन दो से कम कोई टर्म नहीं होनी चाहिए। तीन होगा तो चलेगा, हम बोले चलेगा, चार तो चलेगा, पांच तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन दो से कम नहीं होनी चाहिए। अगर मान लीजिए किसी क्वेश्चन में गाइस इन पांच में से अगर हमारे पास तीन ही टर्म है और दो टर्म अगर नहीं दिया, उसका क्या मतलब निकल के आता है, या हम उस मतलब के बारे में भी थोड़ा आपको सिखा देते हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। मान लीजिए गाइस यहाँ पर एम वन दिया हुआ है, डी वन दो ही टर्म दिया हुआ, हम बोले कोई दिक्कत नहीं है। सर बाकी जो तीन टर्म के बारे में नहीं दिया उसको हम क्या समझ के बैठ जाएंगे? हम बोले समझिएगा, बाकी जो टर्म नहीं दिया गया है, जैसे यहाँ पर गाइज आपको एच वन नहीं दिया हुआ एच टू, इसका मतलब ये मान लेना है कि आपके वर्किंग आवर्स दोनों ही केस में इक्वल रहा होगा। मतलब यहाँ पर गाइज एच वन बराबर एच टू आपको समझ लेना है, उसके बारे में बहुत ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। सर ये एफिशिएंसी के बारे में नहीं देगा तो क्या करेंगे? हम बोले इसका मतलब है कि एफिशिएंसी आपके क्या होंगे, इक्वल हो गए होंगे, और ये जो इस डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू भी इक्वल रहा होगा। जो जो टर्म के बारे में चर्चा नहीं करेगा उसको खोजने की जरूरत नहीं है, ये आप खुद में मान लेंगे कि सर ये इक्वल हो गया होगा। बात क्लियर है यहाँ तक गाइस, है ना। चलिए अब हम लोग सीधे सवालों की ओर रुख करते हैं। हालांकि एलसीएम और ये टाइम एंड work में आपके जनरली दो तरह के सवाल बनते हैं, एक चेन रूल से और हम लोग एलसीएम के मेथड से भी सवाल आपको कराएंगे। और पूरी पूरे सेशन को देखिएगा, इस पूरे प्रॉपर नोट्स बना लीजिए, आपके एग्जाम के पहले बहुत काम आएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन की ओर मूव करना चाहते हैं, इस जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चेन रूल को हमने पूरी तरह से क्लियर कर चुके हैं, ठीक है। आइए गाइस आपकी स्क्रीन पे एक सवाल है, देखते हैं इस सवाल को आप किस तरीके से डील करते हैं, पढ़िए और आप पकड़ पाते हैं कि नहीं कि यहां पर चेन रूल लगेगी या नहीं लगेगी। सर सवाल क्या बोल रहा है, हम बोले किसी, है ना, देखिए यदि 16 व्यक्ति प्रतिदिन 8 घंटे काम करके एक कार्य को 12 दिन में कर सकते हैं, ठीक है, तो कितने दिनों में 12 व्यक्ति है ना प्रति जो है सो दिन 4 घंटे कार्य करके जो है सो करके उसी कार्य को पूरा करेंगे। सर एक बात समझ में आ गया, हम बोले क्या सर यहाँ पे वर्कर की संख्या एक से ज्यादा है, तो हम बोले कौन सी रूल लगेगा, चेन रूल लगेगा। बात क्लियर हुआ गाइज? हम बोले हाँ ठीक है। चलिए गाइस इसके टाइप वन की ओर मूव करते हैं गाइज, चेन रूल की एप्लीकेशन की ओर रुख करते हैं हम लोग और अब बात करना शुरू करते हैं। आइए क्वेश्चन को पढ़ते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ने से एक समझ में आएगा क्या कि इसमें कौन सी रूल लगेगी और क्यों ऐसा लगने वाला है, बात चल रहे हैं।
सर बोला है कि यदि 16 व्यक्ति प्रतिदिन 8 घंटे काम करके 12 दिनों में काम को फिनिश कर सकती है तो सर कितने दिनों में, यहाँ पे नंबर ऑफ डेज पूछी जा रही है कि सर 12 व्यक्ति अगर 4-4 घंटे डेली काम करेंगे तो कितने दिन में होगा। तो सर यहाँ पे क्या होगा, हमने कहा था कि अगर वर्कर की संख्या एक से ज्यादा होगा तो चेन रूल लगेगी। सर यहाँ पर वही है, हम बोले हाँ, तो चेन रूल लगा दी। सबसे पहले देखिए चेन रूल में 5 टर्मोलॉजी होता है, जिन जिन टर्मोलॉजी के बारे में नहीं दिया है उसको आप इग्नोर मार दे। हम बोले ठीक है सर, यहाँ पे 3 ही टर्म दिया है। हम बोले चेन रूल लगा दो बाबू, एम वन डी वन और एच वन, ठीक है, बराबर बराबर एम टू डी टू, ये होगा क्या एच टू हो गया, ठीक है, एच टू। आइए बात कर लेते हैं, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है, ध्यान से। एम की जगह पर क्या रख दोगे सर, सोलह। यहाँ पे देखिए पहले के सर सोलह आदमी, सर ये कितने दिन में काम कर रहे हैं आप यहाँ देख सकते हैं सर बारह दिन में, तो यहाँ पे क्या रख देंगे आप ट्वेल्व रख देंगे। सर कितने घंटे पर डे काम करते हैं आठ, तो यहाँ पे क्या रख देंगे आप, बस ये इतनी आसान रूल होती है गाइस, आपको समझना होगा, बस मान को प्लग इन करिए और आंसर आपके पास होगा, ठीक है। और सर यहाँ पे M2 यहाँ पर कितना दिया, हम बोले ट्वेल्व आदमी दिया है ना, ट्वेल्व कितनी, तो ये बारह दिया हुआ है। सर नंबर ऑफ डेज यहाँ पे निकालना होगा, डी टू रहने दीजिएगा, और एच टू का मान यहाँ पे चार घंटा दिया है। आप इसको जल्दी से क्या कर सकते हैं, कट्टम पिट्टी मचा सकते हैं और आप क्या कर सकते हैं, आगे हम लोग बढ़ सकते हैं। कैसे सर ये बारह, सर ये बारह कट जाएगा, हम बोले बहुत बढ़िया। सर ये चार से कट जाएगा कितना बार में, ये दो बार में, और ये सोलह दूनी कितना हो जाएगा बत्तीस, ठीक है। तो सर ये डी टू जो निकल गया हमारा वो हो जाएगा हमारा बत्तीस दिन। क्या हो जाएगा हमारा बत्तीस दिन। तो उम्मीद करते हैं कि बहुत simple भाषा में इस चीज को हम आपको समझा सके और आपको आंसर भी समझ में आ गया होगा सर कैसे आया, ठीक है। जल्दी से फटाफट से स्क्रीनशॉट लीजिए, अगले सवाल की ओर हम लोग आगे मूव करेंगे, ठीक है। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए, अगला सवाल आपके स्क्रीन पे गाइस ये रहा। चलिए आइए बात करते हैं इसका अगला सवाल, सेम टाइप के सवाल है गाइस, देखिए किस तरीके से आपको हो सके आपको तकलीफ हो, आइए बात कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर सवाल क्या बोला है कि सर देखिए बारह मशीन है जो प्रतिदिन सात घंटे कार्य करते हैं और अठारह दिन में इस कार्य को पूरा कर लेते हैं। तो सर अभी तक तो वर्कर थे सर, यहाँ पे मशीन आ गई, हम बोले बिल्कुल वर्कर भी काम करते हैं मशीन भी काम करते हैं, तो हो सकता है उसको रिप्लेस करके ये मशीन जैसे टर्मिनोलॉजी का इस्तेमाल कर सकते हैं जहाँ पे आपको फंसने की जरूरत नहीं है। बहुत बढ़िया। आगे बोला सर अब ये सोलह मशीन अगर लगा देंगे, नौ घंटे अगर प्रतिदिन कार्य करेंगे तो कितने दिनों में जो है सो ये दोगुना कार्य लिखा हुआ देखिएगा। मतलब सर पहले के पहले सवालों में तीन टर्म का इस्तेमाल किया था, यहाँ पे सर चार टर्म हो गया क्योंकि ये कार्य की भी बात किया। मतलब यहाँ पे देखिए फॉर्मूला हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पे देखिएगा सर, ये फॉर्मूला हो जाएगा हमारा एम वन डी वन ये एच वन और अपन हो जाएगा हमारा क्या डब्ल्यू वन। सर कार्य के बारे में बताया, हम बोले हाँ लास्ट लाइन पर ये ना कार्य के बारे में दिया है सवाल ने, हम बोले बहुत बढ़िया। ये हो जाएगा आपका क्या एम टू डी टू, ये हो जाएगा हमारा एच टू और ये हमारा क्या हो जाएगा इस डब्ल्यू टू। बात समझ आया क्या? हम बोले हाँ डब्ल्यू टू हो गया। बात समझ आया? हम बोले हाँ ठीक है सर। आइए डेटा को वहाँ पे रखते हुए हम लोग आगे बढ़ जाते हैं। क्या डेटा रखते हैं देखिएगा सर, पहले मशीन की जगह पर कितना रख दो, मैन की जगह पर मशीन रख दो कितना बारह, ठीक है सर। कितना दिन लग रहा था? हम बोले गए यहाँ पे लग रहा था अठारह दिन। हम बोले मान को प्लग इन कर दीजिएगा। कितने घंटे लग रहे थे सर यहाँ पे, घंटे कितना सेवन। सर यहाँ पे काम को क्या मानोगे, एक मानोगे, और यहाँ पे दो मानोगे, क्योंकि काम जो है तो लास्ट में दो गुना कर रहा है।
कितना दिया वो नहीं, दो गुना, तो यहाँ पे इसको एक मानेंगे, उसको दो मान लेंगे, दो गुना अपने आप हो जाएगा। बात समझ में आ कि नहीं सर? यहाँ पे कितने मशीन थे? बोले सोलह। कितने दिन तो डी डी पूछा गया था, कितने घंटे? नौ घंटे। और ये काम कितना होगा? इस डबल होगा। ये सवाल खुद बोला था कि डबल work, ठीक। आइए इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, कट्टम पिट्टी मचा दें, ठीक है। तो दो से हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको कटा सकते हैं कितना बार में गाइस, इसको हम लोग कर सकते हैं आठ बार में। आइए सर ये नौ से कटा दीजिए, हम बोले नौ से कितना बार में कटा दें सर, ये दो बार में, दो से कराइए सर ये चार बार में, और ये चार से कट जाएगा मेरे दोस्त तीन बार में। तो सर तिया इक्कीस आपका आंसर हो जाएगा सर। डी टू बराबर कितना हो जाएगा, इक्कीस दिन, ठीक है। तो आप देख सकते हैं जी आपका डी टू का मान गाइज ऑलरेडी आ चुका इक्कीस दिन। क्लियर रहा क्या सर? उम्मीद करते हैं ये दोनों एक टाइप के सवाल थे जिस पे हम लोग बात किए। देखिए टर्मोलॉजी जैसे जैसे बढ़ाएगा तो हम फॉर्मूले में थोड़ी परिवर्तन करते चले जाएंगे। चलिए जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहेगा, ध्यान सुनिएगा। आइए सर हम लोग बात करते हैं, थोड़ा सा सवाल को थोड़ा सा चाहेगा वो मॉडिफाई करने की कोशिश करेंगे और हम लोग इस पर बात करते हैं। आइए अमितेश भाई जो है सो क्या है, देखिए एक नाम लिखा, अमितेश भाई ने एक कार्य को बेरासी दिन में करने का जिम्मा ले लिया, ठीक है। आइए आगे उन्होंने क्या किया और 108 श्रमिकों को उन्होंने क्या किया, काम पे लगा के दिया, ठीक है। अब क्या होगा, 46 दिन के बाद उन्हें पता चला कि काम तो दो थर्ड कार्य पूरा हो चुका है। अब अमितेश भाई ने कितने श्रमिकों को हटा सकते हैं ताकि कार्य जो है समय पर पूरा हो जाए। ये जो कॉन्ट्रैक्टर का सवाल है ना, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन होती है। जो कॉन्ट्रैक्ट कहीं साइन करते हैं और इतने वर्कर लगा के चले जाते हैं, कई बार क्या होता है कि वर्कर को हटाना पड़ता है, कई बार क्या होता है एक्स्ट्रा वर्कर को लगाना पड़ता है, ठीक है। तो ये सिलसिला चलते रहती है। तो दोनों सिलसिले को यहीं पर हम आज खत्म कर देंगे और आपको बहुत भली भांति भी इसको समझा देंगे, ठीक। चलिए देखते हैं सर किस तरह किस तरह सवालों को अटेम्प्ट करते हैं। पहले तो मैं आपसे सवाल करना चाहूंगा, कौन सी रूल लगाओगे सर? यहाँ पर चेन रूल लगेगा क्योंकि वर्कर की संख्या एक से ज्यादा है, क्योंकि यहाँ पे सवाल बोला था सर यहाँ पे कितने वर्कर लगाए गए थे, 108 वर्कर को लगा दिया गया था, ठीक है। सर चेन रूल लगाओगे? हम बोले हाँ बिल्कुल चेन रूल लगाएंगे। और सर करना क्या? हम बोले कुछ नहीं करना। देखिए यहाँ पे ध्यान से सुनिए क्या है, एम वन डी वन, यहाँ पे डब्ल्यू वन का भी चर्चा रखना होगा क्योंकि इस काम का भी चर्चा यहाँ पे किया था, देख लीजिएगा, है ना। बराबर क्या होगा, ध्यान सुनिएगा, यहाँ पे आवर्स की कोई चर्चा नहीं की गई है तो हम इसके इस्तेमाल भी करने से बचना चाहेंगे। बात क्लियर हुआ? हम बोले ठीक है सर, आइए बात करते हैं। हम बोले थे सर कितने लोगों को आप लगाए थे, जब इतना पूछ रहा हूँ बताइएगा। सर हमने लगा दिया था 108 लोग। हम बोले बहुत बढ़िया सर, एम वन की जगह पर लग देगा 108। हम बोले आप इस 108 लोग आपके कितने दिन काम किए थे? सर काम तो बेरासी दिन कराना था लेकिन किया था 46 डेज, और 46 डेज के बाद हम आ गए ये जानने के लिए कि काम पूरा हुआ है या नहीं हुआ है। तो मतलब सर ये मात्र 46 डे ही काम किया है। हम बोले अच्छा ठीक है, 108 आदमी कितना काम किया, 46 डेज, और आप जब आए तो पता चला कितना काम हुआ है। सर ये टू थर्ड काम हुआ है, टू थर्ड यहां पर लिख दीजिए सर, टू थर्ड। टू थर्ड का यह मतलब होता है मेरे दोस्त कि सर तीन में से दो काम हुआ, मतलब एक काम अभी बच गया होगा, ठीक है। आइए अब सवाल ये बोल रहा है कि सर कितने लोग को काम से क्या किया जाए, हटा दिया जाए। हम बोले अच्छा एक चीज बताइए, अभी कितने लोग हैं, 108। तो मान लीजिए 108 लोग हैं, मान लो कि एम लोग को काम से निकाल दिया जाए, यहीं पर आपको रुकना है। अब कई बार सवाल में ये बोलता है कि और कितने लोग को लगा दिया जाए, ठीक है, तो यहाँ पे प्लस कर देते हैं, हटा देना मतलब माइनस और एक्स्ट्रा वर्कर को लगा देना इसका मतलब है प्लस, ठीक है सर। और कितने दिन में काम करवाना है सर, टाइम पर। टाइम पर का क्या मतलब होता है, हम बोले 108 दिन बोला गया है तो 108 दिन में ये काम पूरा होना चाहिए। तो देख लीजिए 108 दिन में, सॉरी बेरासी दिन में, देख लीजिए यहाँ पे सो अगर, अगर ये बेरासी 82 डेज बोला है गाइस, देखिएगा सर टोटल काम 82 डेज में क्या होना चाहिए, पूरा होना चाहिए। तो 82 डेज में आप देखो 46 डेज तो इस्तेमाल कर चुके थे, तो देख लीजिए आपके हाथ में बचे कितने हैं, तो 46 को क्या कर दिया जाए, सब माइनस कर दिया जाए। तो पहले 50 से कितना ज्यादा, 32 और 4 36, मतलब सर ये 36 दिन आपके हाथ में और क्या है बचा हुआ है, सिर्फ कितने दिन बचे हुए आपके 36 दिन। तो यहाँ पर जो आपको लेना है समय कौन सा लेना है आपको, देख लीजिएगा 36 दिन, ठीक है। आपके हाथ में कितना दिन है, 36 दिन, ठीक है, डन। सर काम कितना करोगे, तो सर 2/3 का मतलब 3 में से 2 काम हो चुका, मतलब यहाँ पे एक काम बचा 3 में से, तो ये 1/3 हो जाएगा। आइए इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, कैंसिल आउट करके एम का मान आप तक पहुंचा देते हैं, ठीक है सर। आइए ये 3 और 3 चाहो यहाँ कैंसिल कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है सर। ये 2 से कैंसिल करते हैं, हम बोले हाँ कर दीजिए, 23 से गुना डिवाइड करके, हाँ ठीक है सर। आइए 12 से कटा दूसरा, हम बोले हाँ 12 क्या होगा, 12 तिया 36, और ऐसा 36 से करा दीजिए ना, 36 तिया देख लीजिए इसको, 36 तिया 108 होता है, ये पता है आपको टेबल, हम बोले हाँ सर 36 तिया एक सौ, सॉरी कहाँ अच्छा डिलीट हो गया क्या, ठीक है, ये, ये था हमारा कितना देख लीजिएगा यहाँ पर 108। तो जब आप 36 से कटाओगे ना इसको, तो आप 36 तिया डायरेक्ट कट जाएगा कितना बार में, 3 बार में। तो अब करना क्या, हम बोले कुछ नहीं करना, देखते रहिएगा सर। इधर क्या हो जाएगा, 23 तिया यहाँ पे लिख दूं, इधर इधर नीचे लिख दे रहा हूँ, समझ जाएगा सर। 23 तिया हो जाएगा कितना, 69, और इधर क्या हो जाएगा सर, इधर एक ही चीज बचेगा, क्या बचेगा वो 108 और माइनस का एम। तो एम को इधर ले आइए, आपको समझ में आ जाएगा सर, वो तो 69 उधर घट जाएगा, हम बोले घटा दीजिएगा। तो सर एम बराबर जो होगा मेरे दोस्त 108 माइनस 69। बहुत उम्दा सवाल है, बहुत चांस है इस तरह सवाल आपके एग्जाम में पूछे जाने का। तो सर घटा दूं, हम बोले हाँ 70 से कितना ज्यादा है सर 28, और ये एक और जोड़ दो कितना हो जाएगा, एम बराबर कितना हो जाएगा आपके यहाँ पे उनचालीस। अच्छा एक मिनट, हाँ 70 से कितना ज्यादा है 38 प्लस एक कितना हो जाएगा उनचालीस। तो उनचालीस देख लीजिए कहाँ पर है सर, उनचालीस है आपका ऑप्शन नंबर डी। तो इस तरह के सवालों को भी आप बहुत अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं, बस याद रखिएगा तरीका क्या हो सकता है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग एप्लीकेशन की ओर मूव करेंगे, तब तक स्क्रीनशॉट जल्दी से फटाफट से ले लीजिए। तब तक आपकी स्क्रीन पे अगला सवाल ये रहा, ठीक है। आइए ध्यान सुनिएगा, सेम टाइप का सवाल है, थोड़ा हट करके होगा, लेकिन अब सवाल करने में बहुत मजा आएगा। बोला सर 15 व्यक्ति एक कार्य को 220 दिन में पूरा कर सकते हैं। कितने दिन में गाइस, 220 दिन में। उन्होंने कार्य प्रारंभ करना क्या किया, प्रारंभ कार्य, कार्य मतलब उन्होंने कार्य करना प्रारंभ किया, 10 दिन के बाद क्या हुआ, उनकी अपेक्षा दोगुनी कार्य क्षमता वाले 15 और लोग इस कार्य पर लगाए गए। समझिएगा, बिल्कुल वही सवाल है जो अभी हम लोग ठेकेदार वाला सवाल किए थे।
है ना। तो कुल मिलाकर कार्य पूरा करने में उन्हें कितने दिन लग जाएंगे, टोटल कितना समय लगेगा कार्य को पूरा होने में, ये सवाल उनसे आपसे पूछा गया है। हम बोले गाइस बहुत ही उम्दा सवाल है, ये हम इसको शुरू करते हैं। हम बोले लॉजिक एक ही होनी चाहिए, टोटल work को टोटल work के बराबर करना है, ठीक है। सर यहाँ पे क्या बोला, हम बोले सर देखिए 15 आदमी को आपने लगा दिया, 220 दिन ये लोग काम कर सकता है, ये हो गया हमारा टोटल work है, बराबर टोटल work. क्या उन्होंने कार्य प्रारंभ किया, मतलब 15 लोग एक काम को 220 दिन में कर सकते हैं, लेकिन जब इन्होंने काम शुरू किया, ये 15 लोग जब काम शुरू किया तो कितना दिन काम किया सर, 10 दिन के बाद, ठीक है सर, ये 10 दिन के बाद काम के बाद क्या हुआ सर, 10 दिन के बाद क्या हुआ, रुक जाओ, काम रुका है मतलब प्लस कर दो, रुक जाओ सर। 10 दिन के बाद क्या होती है कि 15 लोग और आ जाते हैं, लेकिन जो और 15 लोग आए वो नए लोग आने वाले की जो है काम करने की जो क्षमता है वो अपनी दुगुनी एफिशिएंसी के साथ क्या कर रही है, काम कर रही है। इसका मतलब यहां पर ध्यान से सुनिए, यहीं पर बच्चा गलत कर सकता है, वरना गलत वो कहीं नहीं करेगा। पहले वाले 15 लोग थे ये तो अपना ओरिजिनल एफिशिएंसी यानी एक के रफ्तार से काम कर रहे थे। बात क्लियर हुआ कि नहीं? हाँ सर ये समय आ गया। हम बोले ठीक है, क्योंकि ये जो 15 लोग थे ये अपनी एफिशिएंसी थोड़ा चेंज किया है, ठीक है सर। चेंज कौन किया? हम बोले जो नए लोग आएंगे ना वो लोग चेंज करेंगे, ध्यान सुनिएगा। तो यहाँ पे प्लस दे दो, क्यों प्लस देंगे इस बताना, क्योंकि सर जो नए लोग आएंगे वो 15 और ये डबल एफिशिएंसी काम करेगा, इसका इंटू टू करेंगे और ये लोग को बचा हुआ काम करने में कितना दिन लगेगा सर, ये डी दिन लगेगा, पहले इतना समझ लीजिए, ठीक है। देखिएगा टोटल work को हमने टोटल work के बराबर कर दिया, याद रखिएगा। ये दो क्यों लिखे, जो सवाल बोला था वो डबल एफिशिएंसी के साथ ये क्या करेगी, काम करेगी। सर अब क्या करें, कैलकुलेशन कर ले, हम बोले बिल्कुल कर लेना चाहिए सर। अगर देखिए रुक जाओ, कैलकुलेशन थोड़ी सी समझिएगा, इस टर्म को इधर लाइए तो इधर लाएंगे सर ये पंद्रह कॉमन होगा, दो सौ बीस में से दो सौ मतलब दस घट जाएगा, क्या हो जाएगा सर, दस घट जाएगा क्या बचेगा, दो सौ दस। आइए कैलकुलेशन देख लीजिए, एक बार में इधर ला रहा हूँ, देखिएगा ये पंद्रह गुण है, हम यहाँ पर दो सौ बीस में से दस घटा देंगे तो क्या बचेगा, दो सौ दस बचेगा। ये लाइन कैलकुलेशन कर दिया हूँ, कैलकुलेशन में ज़्यादा वक्त आप ना लें, ये मेरा सजेशन है आपके लिए, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिएगा पंद्रह दूनी तीस प्लस पंद्रह कितना हो जाएगा पैंतालीस, तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं पैंतालीस और गुने क्या कर सकते हैं आप यहाँ पे डी। सर कैंसिल होगा, हम बोले बिल्कुल होना चाहिए। सर कैसे होगा हम देख लीजिए, यहाँ पे देखिए कैंसिल करा रहा हूँ मैं आपके सामने में, पंद्रह से कराइए सर तीन बार में और तीन से करा दीजिए सर कितना सत्तर बार में, मतलब सब बचा हुआ काम जो इन लोगों को लगेगा वो सत्तर दिन लगेगा। सर ये बचा हुआ पूछा था, हम बोले नहीं ये टोटल work पूछा, टोटल दिन पूछा था, बचा हुआ दिन नहीं पूछा था। बचे हुए जो काम थे वो सत्तर दिन और काम दस दिन पहले भी चल चुका था, मतलब सत्तर और दस कितने होते हैं गाइस, अस्सी होते हैं, मतलब टोटल जो आंसर होगा अस्सी दिन होगा। तो यहाँ पर लिख रहा हूँ टोटल, देखिए दो तरह सवाल फ्रेम कर सकती है, एक बचे हुए काम को करने में लगा समय जो कि सत्तर है और एक टोटल कार्य को करने में लगा समय जो यहाँ पे पूछा गया है। तो इसका मतलब टोटल टाइम जो आप यहाँ पे लिखेंगे वो क्या लिखेंगे आप लोग बताइए फटाफट से। सर टोटल टाइम जो होगा हमारा वो हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा सत्तर और प्लस कितना हो जाएगा दस का मतलब हो जाएगा हमारा एट्टी डेज, ठीक है एट्टी डेज होगा। बात क्लियर हुआ क्या? चलिए सर उम्मीद करते हैं कि ऑप्शन नंबर आप लोग बी को टिक करके आगे निकल जाएंगे। फटाफट से स्क्रीनशॉट लीजिए, अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा।
देखिए अलग अलग तरह के सवालों पर आज हम बात कर रहे होंगे, उम्मीद करते हैं कि आपको तकलीफ नहीं जाएगी, ठीक है। सर क्या है, देखिए बोलता है यहाँ पे, देखिए सैनिकों वाला सवाल को थोड़ा सा आप इंपॉर्टेंट जरूर करिएगा, काफी महत्वपूर्ण सवाल ये होती है। जो होता है ना कई बार वार में कई लड़ाई हो गया तो इतने सैनिक भेज दिए, वहां पे दो सवालें बन सकते हैं, या तो कुछ बीच में सोल्जर को हम बुला लिए या बीच में से कुछ और सैनिक को वहां पे डिप्लॉय कर दिए। तो इस तरह की दो दो सवालें यहाँ पे बन जाती है। तो आइए देख लेते हैं क्या कॉन्सेप्ट हो सकती है और बात हम लोग करना शुरू करते हैं। बोला सर 1900 सैनिकों के लिए 90 दिन का जो है सो पर्याप्त भोजन है, मतलब कहीं मान लो कि लड़ाई करने के लिए गया है और 19 दिन का मतलब 90 दिन का खाना देके भेजे थे, और ये मानते हुए कि हर एक दिन प्रत्येक सैनिक जो है सो 700 ग्राम भोजन करता है, ये चीज़ को हम लोग अंदाजा था, ठीक है। आइए छप्पन दिन के बाद क्या हुआ, 500 सैनिक को हम लोग क्या किए, शिविर छोड़वा दिए, ठीक है, शिविर छोड़ करके वापस आ गया मान लीजिए, ठीक है। वही बात हम बोले थे, दो बातें, या तो वहां पे कुछ और सैनिक बीच में चले जाते हैं या तो वापस कुछ सैनिक आ जाते हैं। सर वापस आ जाएंगे तो माइनस कर देंगे, अगर अगर बीच में और कोई चला गया तो प्लस कर देंगे, ये बात क्लियर होनी चाहिए। और बाकी जो सैनिक बच गए वो लोग सब कितना साढ़े आठ सौ ग्राम करके खाते थे, तो क्या बोला था, तो बोला शेष भोजन बाकी सैनिकों के लिए कितने दिन तक चलेंगे। हम फिर बोलते गए यहाँ पे वर्कर की संख्या एक से ज़्यादा है तो चेन रूल के अलावा कोई दूसरा रूल लगाएंगे हम लोग नहीं, ठीक है। और बार बार चेन रूल को लिखने का भी मकसद हमारा नहीं होना चाहिए, ठीक है सर। हम बोले हाँ, वर्कर कितने थे यहाँ पर, मान लीजिए सर उन्नीस सौ, देखिएगा उन्नीस सौ सैनिक गए थे, इसके खाना थे नब्बे दिन के लिए, और जो खाना का अमाउंट था वो हर एक जो है सैनिक यहाँ पे सात सौ ग्राम करके खा रहे थे। देख लीजिएगा, बात क्लियर है। यानी टोटल भोजन को निकालने का ही तरीका है, टोटल भोजन को टोटल भोजन के बराबर करेंगे, आंसर हमारे पास होगा। लेकिन लगाया हूं वही chain rule M one D one, ठीक है। आइए यहाँ पर 700 एफिशिएंसी का रोल प्ले करेगा कि खाने की जो क्षमता है उसकी, ठीक है। तो आइए सर अब क्या हुआ, हम बोले सर ये जो उन्नीस सौ सैनिक है ना, हम बोले हाँ उन्नीस सौ सैनिक तो था, ठीक है सर। ये 1900 सैनिक जो है सो 700 ग्राम की रेट से कितना दिन तक खाए, छप्पन दिन तक। देखिए यहाँ लिखा है छप्पन दिन के बाद, मतलब ये इसको छप्पन दिन तो रखा गया था ये 700 ग्राम करके, तो लोग क्या कर रहे थे, कंज्यूम कर रहे थे। इसके बाद हुआ क्या, हम बोले 500 सैनिक से वापस आ गए, हम बोले बहुत बढ़िया, ठीक है। तो वापस आने के बाद अब क्या होगा, हम बोले कुछ नहीं होगा, यहाँ पे प्लस साइन दे दीजिए, ये हमारा फर्स्ट केस रहा। हम बोले ठीक है सर, उन्नीस सौ में आप मन में पाँच सौ घटा लीजिए, कितना होगा, अरे सर चौदह सौ होगा। हम बोले बहुत बढ़िया। और ये चौदह सौ जो सैनिक थे, अब सर वो बाकी कितने दिन खेत से, से चलेंगे वही पूछा। हम बोले मान लो डी दिन भोजन चलेगा, कितने दिन, डी दिन। सर ये लोग का भोजन कितना था, बोलो आठ सौ पचास, क्योंकि बाकी सैनिक जो है सो देख लीजिएगा आठ सौ पचास ग्राम करके भोजन कर रहे हैं। बात समय आया क्या, हम बोले हाँ सर समय आ गया। बोले चलिए शुरू कर लेते हैं, ठीक है। कैसे सॉल्व करेंगे, हम बोले देखिएगा इस टर्म को एक साथ इधर में ला के दिखाना चाहता हूँ। देखिए कैलकुलेशन आप लोग सीखिए। सर ये 1900 700 कॉमन है तो ये कॉमन हो जाएगा, और 90 में सीधा सा छप्पन को घटा दीजिए। सर 90 में छप्पन घटा कितना बचेगा, हम बोले चौंतीस बचेगा। कितना बचेगा दोस्त, चौंतीस। तो ये कैलकुलेशन थोड़ा हमसे सीखिएगा। ये इधर लाएंगे सर माइनस होगा, तो सर यहाँ पे हम उन्नीस सौ दोनों से कॉमन निकाल लिया हूँ, सर यहाँ पे हम सेवन हंड्रेड को कॉमन निकाल लिया हूँ, और आप देख सकते हैं कि नब्बे में से अगर छप्पन चली जाती है तो आपको जो टर्म मिलेगा यहाँ पे कितना मिलेगा, चौंतीस। बात क्लियर हुआ, हम बोले हाँ सर। इधर देखिए क्या दिख रहा है सर, यहाँ पे हमको दिख रहा है क्या चौदह सौ गुने डी दिन खाना चलेगा, और ये गाइस कितना था आपका आठ सौ पचास। देखिए डी का मान आपका ऑटोमेटिक दे देगा। कैलकुलेशन पे थोड़ी work आपको उम्मीद करते हैं कि करने में आपको मजा आएगा और करना भी चाहिए आपको, ठीक है सर। ठीक है, ये बात कर लेते हैं कैलकुलेशन को। सर सेवन हंड्रेड से इसको दो बार में कटा दें, हम बोले हाँ बिल्कुल कटा देंगे सर, जो है ना। आइए अब और क्या कर सकता है, हम बोले क्या कटा दें बताइए।
आठ दूनी सोलह सत्रह नहीं, अच्छा और कुछ सत्रह से करा दो, सत्रह दूनी चौंतीस और सत्रह पचे पचासी मतलब पचास। अभी भी आप कटा सकते हैं सर, हम बोले क्या कटा सकते हैं बोलिएगा सर, ये पचास से चाहें तो डायरेक्ट हम इसको कटा देंगे। हम बोले कितना बार में कट जाएगा सर, ये हो जाएगा हमारा थर्टी एट टाइम्स। कितना हो जाएगा, थर्टी एट टाइम्स। अब कुछ कट जाएगा, हम बोले हाँ अभी भी मुझे लगता है कुछ कटेगा। हम बोले ये कट जाएगा दो और ये दो कट जाएगा और यहाँ पे सीधा आंसर कितना हो गया अड़तीस। तो अब देख सकते हैं सर ये क्या हो जाएगा हमारा थर्टी एट डेज हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि यहाँ से भी आपका आंसर आ गया कि सर अब बचे हुए भोजन कितने दिन चलने वाले हैं, तो ये थर्टी एट दिन तक चलेंगे। ठीक, तो इस तरह की अगर उम्दा सवाल पेपर में पूछता है तो इसको आप बहुत अच्छे से रिप्लाई करिए। ठीक है, चलिए जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। अगले सवाल आपके स्क्रीन पे कुछ इस तरीके दिखने वाला है। ठीक है गाइस, आइए बात करते हैं। ये एक सबसे इंपॉर्टेंट टाइप का सवाल होगा, काफी महत्वपूर्ण सवाल है, इसको एक बार जरूर आप क्या कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट मार्क करके पढ़िए। आज के वनडे एग्जाम में इस तरह के सवालों का एक ट्रेंड चल रहा है और आमतौर पे आप गलतियां इसलिए करते हैं क्योंकि आपको जनरली बुक्स वाले या कोई टीचर्स ये बता देते हैं कि आप बॉयज को गर्ल्स में, गर्ल्स को बॉयज में कन्वर्ट करके सवाल को करिए। हम बोलते हैं कुछ भी नहीं करना है, मेरे हिसाब से सर कुछ नहीं करना, मेरा अलग ही अंदाज होता है क्वेश्चन को सॉल्व करने का। चलिए क्या करते हैं, छह लड़के और दो लड़कियां किसी काम को पांच दिन में पूरा कर सकते हैं, जबकि तेरह लड़के और सात लड़कियां उसी काम को जो है सो दो दिन में पूरा कर सकते हैं। तो बोलता है कि सर सात लड़के और तीन लड़कियां उसी काम को कितने दिन में पूरा करेंगे? तो थोड़ी देर के लिए आपको कंफ्यूजन भी हो सकता है। हम बोले कोई दिक्कत नहीं है सर। देखिए टाइम एंड work जब आप पढ़ते हैं तो दो चीजें आपके पास होनी चाहिए। हम बोले क्या क्या, एक आपके पास टोटल work और दूसरा जो वर्कर उसमें काम कर रहे हैं उसकी एफिशिएंसी मतलब उसकी क्षमता, ये दोनों चीजें आपके पास है तो शायद टाइम एंड work में कभी आप फंसते हुए नजर नहीं आएंगे। चलिए सर बात कर लेते हैं। हम बोले हाँ ये बात करते हैं, क्या दिक्कत है, ये समझते हैं। हम बोले एफिशिएंसी और टोटल work निकालने का कोई तरीका दिया? हम बोले पहला लाइन ही दिया हुआ देखिएगा सर, ये क्या बोला? हम बोले देखिए छह बॉयज, हम बोले देखो यार सिक्स बॉयज प्लस दो गर्ल्स, दो गर्ल्स जो है सो काम अगर करते हैं तो इस काम को कितना दिन में कर देंगे, पांच दिन में। मतलब टोटल work आपका यही हो गया, देख लो छह बॉयज प्लस दो गर्ल्स गुने पांच, ये आपका टोटल work हो गया। सर ये आगे क्या बोला था, हम बोले क्या बोला था, प्लस सर अगर तेरह बॉयज होंगे, समझिएगा तेरह बॉयज होंगे प्लस सेवन अगर गर्ल्स होंगे तो ये कितने दिन में काम करेंगे सर, ये काम करेंगे हमारा दो दिन में। तो आप बोलोगे सर ये हमको थोड़ा सा कंफ्यूजन हुआ। हम बोले किस बात का सर, टोटल work हम इसको मानू या इसको मानू? हम बोले भैया तुम इंडिपेंडेंट हो, किसी को मान लो, बात बराबर है, यहाँ बराबर का साइन क्यों दिए हम? एक ही काम को दो अलग अलग कंडीशन में करवा के दिखा रहा है, दोनों सेम चीज है। इसको टोटल work मान लो तभी आंसर आएगा, इसको मान लो तभी आएगा। सर इसको आगे प्रोसीड करूं, हम बोले प्रोसीड करो, तब क्या निकलेगा सर, हम बोले एफिशिएंसी निकल के आएगा। ठीक है, चलिए एफिशिएंसी कैसे निकलेगा चलिए बात कर लेते हैं सर। ठीक है, पांच से गुना कर दो सर, कितना होगा छप्पन से गए यहाँ पे तीस बॉयज प्लस ये दस क्या हो जाएगा आपके गर्ल्स हो जाएंगे। ठीक है, ये सर दो से गुना कर लिए तेरह दूनी छब्बीस बॉयज हो जाएंगे प्लस सात दूनी क्या हो जाएगा चौदह हमारा क्या हो जाएगा गर्ल्स हो जाएगा। तो गर्ल्स को एक साइड ले जाओगे, बॉयज को एक साइड ले आओ, तो घटाना बड़ा आसान हो गया। देखिए छब्बीस बॉयज को इधर लाओ, देखिए बॉयज को एक साइड कर लीजिए, ठीक है सर, ये छब्बीस से तीस बॉयज में छब्बीस बॉयज घटा लीजिए, क्या बचेगा, चार बॉयज। देखिएगा बॉयज को एक साइड, गर्ल्स को उधर भेज दो, तो सर छब्बीस तीस में घटेगा क्या बचेगा, हम बोले चार बॉयज बचेगा, बराबर गर्ल्स को उधर घटा दीजिए सर, चौदह में से दस गर्ल्स घटेगी कितना बचेगा, हम बोले चार गर्ल्स बचेगी। अब देखिए चार और चार कैंसिल हो जाएगा, मतलब यहाँ पे बॉयज और गर्ल्स जो है सो बराबर हो गया। इसका बराबर होने का मतलब अगर गर्ल्स को इधर लाएंगे तो बॉयज और गर्ल्स का जो रेशियो होगा आपका ये वन अनुपात कितना हो जाएगा, वन होगा। बात समझ आया क्या? हाँ, इसका मतलब सर ये वन इस टू वन क्या है, हम बोले यही तो है एफिशिएंसी, काम करने की रफ्तार क्या है, यही वन इस टू वन। बात समझ आया क्या? हम बोले हाँ सर समझ आ गया ना, वन इस टू वन क्या है, काम करने की रफ्तार है। हम बोले बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए सर आप क्या एक ही काम करना, हम बोले क्या, जहां जहां बॉयज दिखेगा वहां एक रख देना, जहां जहां गर्ल्स दिखेगा वहां पर भी एक रख देना, ठीक है। इसकी एफिशिएंसी को रख देंगे, टोटल work निकल जाएगा। इसको मैं रफ कर रहा हूं, आप जल्दी से आगे बढ़िए, ठीक है, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट से, ठीक है। बात करें, ध्यान सुनिएगा। अब क्या करें, हम बोले कुछ नहीं करना है। बोला कि सर देखिए, हम बोले क्या, हम बोले यहाँ पे बॉयज और गर्ल्स के बारे में पूछा था कि इतने इतने को हम लगा देंगे काम पे तो क्या होगा। हम बोले ध्यान सुनिएगा, एक बात आप जरूर नोट करिएगा, टाइम बराबर आपसे पूछा जाता है तो टाइम बराबर क्या होता है गाइस, देखिएगा टोटल work, समझ में आया कि नहीं, टोटल work अपॉन एफिशिएंसी। ये हम क्वेश्चन के साथ साथ आपको बताते चल जाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। यानी कुल कार्य एवं दक्षता, ये आपको जैसे सवाल में जो इसका यूज होगा मैं आपको बताता चल जाऊंगा, ये ध्यान रखिएगा। हम बोले तो क्या पूछे सर, ये टाइम पूछा था। हम बोले किसका टाइम पूछा था सर, ये टाइम पूछा था कि अगर सात बॉयज और तीन गर्ल्स होंगे तो इसको सेम काम को करने में कितना दिन लगेगा। तो सर सेम काम इसको ले लो या इसको ले लो, हम बोले किसी को उठा लो सर, इसी को उठा लेते हैं। हम बोले ठीक है, टोटल work की जगह पर, क्योंकि टाइम बराबर होता है टोटल work अपॉन एफिशिएंसी, तो एफिशिएंसी किसका होगा, जिन जो बच्चे वहां पे काम कर रहे होंगे। सर टोटल work यहाँ रख दूं, हम बोले रख दो, ये सिक्स बॉयज प्लस ये टू गर्ल्स और ये इसको क्या करेंगे इंटू फाइव कर देंगे, हो गया। हम बोले हाँ। आइए सर किससे के डिवाइड करेंगे सर, किसकी एफिशिएंसी बात कर रहे हैं, हम बोले जो काम करेगा, तो सर सेवन बॉयज, क्लियर है, तो ये सेवन बॉयज प्लस ये हमारे हो जाएंगे थ्री गर्ल्स। बात समझ में आया क्या? हम बोले हाँ सर। अब कुछ नहीं करना मेरे दोस्त, कुछ भी किसी को कन्वर्ट नहीं करनी है, जहां जहां बॉय दिख रहा है उसकी एफिशिएंसी वन था, गर्ल्स का भी वन था, तो मान को रखिए और अपना प्लग इन करिए। देखिए यहाँ पे वन रखने से भी कोई फर्क पड़ेगा? हम बोले नहीं सर, यहाँ पे सिक्स इंटू वन है ना, यहाँ पे रख के देखने कोई मतलब नहीं है कि वन से इंटू करो कोई टर्म में फर्क पड़ेगा नहीं, तो डायरेक्ट जोड़ दो ना, छह और दो कितना होगा आठ, क्योंकि एक मान रख के देखो तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो सर ये हो जाएगा कितना आठ, आठ गुना कितना हो जाएगा पांच, ठीक है, टोटल work हो गया। यहाँ पे जोड़िए सर, यहाँ पर भी सेवन इंटू वन करेंगे सेवन ही रहेगा, और थ्री इंटू वन रहेंगे तो थ्री ही रहेगा, तो यहाँ से कितना हो जाएगा आपका दस। तो देखिए ऊपर में क्या आठ पंचे चालीस, चालीस बटे दस का मतलब हो गया चार, ठीक है। तो कितने दिन लगेंगे सर, चार दिन लगेंगे। देखिए कौन सा ऑप्शन है उसको आप ठीक करिए और आगे बढ़ सकते हैं, ऑप्शन नंबर डी। तो इस तरीके से गाइस सवाल को प्रॉपर करिए, टाइम एंड work में किसी भी टाइप के सवालों में फंसने तो मैं नहीं दूंगा। जल्दी से फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे हम लोग सवालों की ओर रुख करना चाहते हैं, फटाफट से आगे बढ़ते हैं।
ठीक है, ध्यान सुनिएगा। टाइप सिक्स क्यों मूव करता है सर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहीं से आपका सवाल शुरू होता है। देखिए जो भी सवाल हम चेन रूल के किए थे, चेन रूल खत्म होती है, चेन रूल की एप्लीकेशन समझा दी, जितने टाइप के सवाल बन सकते थे हमने किया आपका। अब हम लोग सेकेंड रूल पढ़ने जाने गए, जिस रूल को हम लोग बोलते हैं एलसीएम मेथड। ये काफी महत्वपूर्ण है और सबसे आसान टाइप का यही होता है। आप देखिएगा, ठीक है, आइए कैसे शुरू करते हैं देखिएगा। क्या बोला, एक कार्य को एन, देखो ए क्या बंदा का नाम है, उन्होंने एक काम को जो है सो दस दिन में पूरा कर सकता है, नहीं ए किसी कार्य को दस दिन में पूरा कर सकता है। बी जो है सो अगर उसी कार्य को करने के लग जाएगा तो उसको पंद्रह दिन लग जाएगा। तो बोला है कि दोनों मिल करके इस काम को कितना दिन में करेगा। तो देखिए एक बार मैं प्रोसेस समझा दूंगा, हर एक सवाल को इसी वे में बना दूंगा। देखिए यहाँ पे काम, अब आदमी ए है, एक एक ही आदमी है, तो भाई क्या करोगे, यहाँ पे चेन रूल तो लगने कोई चांस नहीं है, तो क्या करेंगे ध्यान सुनिएगा। ए यहाँ पे लिख देना, बी यहाँ लिख देना। गाइस देखिए जिसका जो टाइम है उसके नीचे लिख दो उसको, जिस तरीके से बोल रहे हैं उसी से करो, कभी नहीं फंसने दूंगा मैं आपको। सर ए दस दिन में कर रहा है, इसके नीचे दस दिन लिख दीजिए टाइम को। ये पंद्रह दिन में काम करता है, इस काम को यहाँ पे लिख दिए पंद्रह दिन। अब एक काम क्या करना है, हम बोले देखो दस और पंद्रह का मन में एलसीएम ले लीजिए। क्या होगा, दूसरा स्टेप क्या था सर, एलसीएम। बोले किसका एलसीएम, हम बोले जो टाइम दिया हुआ दस और किसका बोलो पंद्रह का। तो सर इसका अगर एलसीएम लेंगे तो कितना होगा, हम बोले तीस। और गाइस जो एलसीएम लेते हैं तीस, इसी को नाम देते हैं हम लोग टोटल work. ठीक है, इसको क्या नाम देंगे हम लोग, टोटल work. सर ये टोटल work होगा, हम बोले हाँ टोटल work होगा। और क्या सर, ये पहला स्टेप क्लियर हो गया, हम बोले हाँ पहला स्टेप क्लियर हो गया। हम बोले क्या कि जो भी टाइम है उसका एलसीएम ले लेना है गाइस, उसको हम लोग बोलते हैं टोटल work. बात क्लियर, हम बोले हाँ सर। सर दूसरा स्टेप क्या होता है, हम बोले दूसरा स्टेप होता है एफिशिएंसी निकालना। देखिएगा सर एफिशिएंसी कैसे निकलेगा, हम बोले टोटल work को भाग देना है। अरे सर किससे, हम बोले इसके टाइम से बारी बारी से। पहले दस से भाग दीजिए तीस को, तो सर ये जाएगा हमारा कितना तीन, और पंद्रह से डिवाइड करेंगे तो ये कितना जाएगा हमारा दो। बट आप में से कई बच्चे पीछे से ये पूछना चाह रहे हैं हमें कि सर एक चीज बताइए आप कि ये एलसीएम आप तीस कैसे देखकर मार दिए, ये बताओगे क्या? हम बोले आप एक ये समझिएगा, यूट्यूब पे भी आपको वीडियो हालांकि मिल जाएगा मेरा एलसीएम का, ये ओरल कैसे बिना पेन चलाए किसी का निकाल सकता है, लेकिन मैं थोड़ी चर्चा आपको कर देता हूं। कभी भी एलसीएम में आपको पेन चलाने की नौबत नहीं आने दूंगा। तरीका समझिएगा, इनमें बड़ा टर्म कौन है सर, पंद्रह है। तो देखिए जो बड़ा टर्म है उसी को उठा लो और खुद से सवाल करो, क्या पंद्रह को छोटा टर्म दस डिवाइड करेगा? नहीं सर। तो हम बोले पंद्रह उसका एलसीएम नहीं हो सकता है। हम बोले बड़े टर्म पंद्रह का दो गुना करके देखो, दो गुना कितना होता है तीस, क्या तीस को दस डिवाइड करेगी? हाँ सर डिवाइड कर दिया, वही उसका एलसीएम हो गया। बात समझ में आया क्या? ये तरीका होता है ओरल करने का। अब क्या होगा, हम बोले कुछ नहीं, एक ही बात तो पढ़ाए थे, टाइम बराबर क्या, टाइम बराबर क्या, टोटल work अपन एफिशिएंसी। तो सर बोला दोनों मिलकर के कितना लगेगा टाइम, हम बोले रुको टाइम बराबर टोटल work होता है, हम बोले हाँ, और एफिशिएंसी होता है, हम बोले सर किसकी एफिशिएंसी, हम बोले जो जो काम करेगा मिल करके तो उसकी मिल करके रखेंगे, अगर अकेले कोई काम करेगा तो उसका अकेले एफिशिएंसी से डिवाइड करेंगे। सर टोटल work तो निकल गया तीस, हम बोले रख दीजिए। सर यहाँ पे दोनों मिल करके करने की बात कर रहा है, तो देखो ये एक दिन में तीन काम करेगा, ये एक दिन में दो काम करेगा, दोनों मिलकर कितना करेगा सर तीन प्लस दो मतलब दोनों मिलकर पांच काम करेगा, तो ये हो जाएगा तीस और ये हो जाएगा हमारा कितना बोलो पांच, पांच से डिवाइड कर दीजिएगा तो कितना दिन हो जाएगा हमारा छह दिन। बात समझा क्या? तो आंसर देख लीजिए छह दिन कहां पर है सर, ऑप्शन नंबर छह यहाँ पे, ऑप्शन नंबर बी मार के देखिए छह दिन, ठीक है। तो ये भी जो तरीका है हर एक सवाल लगाऊंगा। ये अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर लाते हैं, तीन, तीन आदमी पर इस सवाल को कैसे लगाओगे आप, स्क्रीन शॉट लीजिए फटाफट से।
आइए बात करते हैं सर, यहाँ पे ध्यान से देखिए, हम बोले क्या देखना, ध्यान से, ध्यान से सुनो किधर, हम बोले बोलिए, हम बोले देखिए ए बी और सी जो है सो किसी काम को 10 घंटे 12 घंटे और 15 घंटे में कर सकते हैं। फिर से तीन किसी व्यक्ति का नाम यहाँ पे लिया गया है, हम बोले ठीक है, पहला काम वही करना है, जो व्यक्ति का नाम लिया गया उसको यहाँ पे एक बार आप क्या करें उसको बारे में यहाँ पे लिख दीजिए। और यहाँ पर आपको टी से मतलब होता है टाइम, समझिएगा मतलब समय, जिसका जितना समय है यहाँ पर दे दीजिए। हो सकता है घंटे में दिया हो, हो सकता है नंबर ऑफ डेज में भी दे सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है सर। ये कितना दिया, दस घंटा, हम बोले यहाँ दस घंटा लिख दीजिए। ये हमारा बारह घंटा दिया तो ये बारह घंटा लिख देंगे, और ये पंद्रह दिया हुआ तो ये पंद्रह लिख दीजिएगा, ठीक है, समझिएगा। सर अब क्या करते हैं इन तीनों का एलसीएम, अरे सर ओवरऑल एलसीएम कैसे लेंगे, हम बोले देखो सबसे बड़ा टर्म कौन है, पंद्रह, तो पंद्रह को क्या बाकी दोनों बचा हुआ नंबर डिवाइड कर रहा है? सर नहीं कर रहा। हम बोले एलसीएम नहीं हो सकती है। हम बोले पंद्रह का डबल करो तीस, क्या बाकी दोनों नंबर डिवाइड कर रहा है? नहीं सर, दस तो कर रहा। हम बोले बारह को भी तो करना चाहिए एक साथ, सर नहीं कर रहा। हम बोले एलसीएम नहीं हो सकता है। पंद्रह गुने तीन पैंतालीस को दोनों नहीं कर रहा है, पंद्रह चौका साठ, अरे हाँ सर रुक जाइए, साठ कोई भी डिवाइड कर रहा है भी एक साथ, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, याद रखिए मन में कि सर साठ, बार बार लिखना मत कि एलसीएम ले रहे हैं, तो ये साठ हो जाएगा, इसको बोलते हैं हम लोग टोटल work. क्या बोलते हैं हम लोग, टोटल work. ये हम शॉर्ट में लिख दिए, हम समझ जाना। सर दूसरा स्टेप आपने क्या बोला था, हम बोले सुनो एफिशिएंसी निकालने का, उस साठ को इससे बारी बारी से क्या करना है, भाग देना है। सर दस से भाग दें, हम बोले हाँ कितने बार में, छह बार में। सर बारह से डिवाइड करूं, हम बोले बारह पंचे साठ, पंद्रह चौका साठ, यहाँ क्या निकल गया सर एफिशिएंसी। सर ये एफिशिएंसी क्या होती है, हम बोले बार बार बोल रहे हैं काम करने की रफ्तार। ए जो है सो एक दिन में छह काम करेगा, बी एक दिन में पांच काम करेगा और सी एक दिन में गाइज चार काम करेगा। ये होती है उसकी एफिशिएंसी, ठीक है, समझ में आ गया सर। बोला सर तीनों मिल करके इस काम को कितना दिन में फिनिश करेगा। हम फिर यहाँ पे रुकना चाहूंगा कि तीनों ए बी मिला करके जो है सो ए बी सी तीनों का मिला करके पूछा है। सर ये टाइम बराबर क्या होता है, हम बोले total work upon efficiency. Sir total work जो पर क्या लिख देंगे, हम बोले साठ लिख देंगे। सर एफिशिएंसी किसका किसका, हम बोले अगर तीनों मिल करके कर रही है तो तीनों का मिला करके एफिशिएंसी लेना पड़ेगा, अगर अकेले एक करता तो अकेले एक एफिशिएंसी से भाग देते। समझ में आया क्या? ठीक है सर समझ में आ गया। तीनों का एफिशिएंसी जोड़ दे, हम बोले हाँ जोड़ दो। सर कितना है, हम बोले कितना, छः पाँच और कितना चार, मतलब पंद्रह। तो सर ये बताइए साठ को अगर हम पंद्रह से भाग देंगे कितना आएगा, हम बोले बताओ आप कितना आएगा, सर वो चार आएगा। हम बोले देख लो चार ऑप्शन कहाँ पे है, चार आवर्स होगा। देखिए डे हम गलती से लिख सकते हैं, तो देखिए चार यहाँ पे है, ऑप्शन में क्या है देखिए यहाँ पे डी ऑप्शन है, ठीक है। अगर आवर्स है तो गलती से कभी मुंह से मेरा निकल सकता है कि ये सर डेज, तो आप लोग इसके लिए क्षमा करिएगा, ठीक है। बस समझिए ये टाइम का यूनिट है, बाकी प्रोसेस में कोई बदलाव नहीं है। स्क्रीनशॉट लीजिए, फटाफट से आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, ठीक है। सर ये किस तरह से बनाएंगे, हम आइए देखते हैं किस तरह बनाएंगे, ध्यान सुनिएगा। अब यहाँ पे क्या करना है, हम बोले धीरे से क्या करना है हमें, हम बोले sir a man a women and a boy together, है ना, हिंदी में पढ़ते हैं एक आदमी एक महिला एक लड़का एक साथ किसी काम को कितना दिन में कर सकता है, छह दिन में। हम बोले एक साथ मतलब समझिएगा, मैन को एम दिखा दिया, वुमेन को डब्ल्यू से दिखा दिया, और यहाँ पे बॉयज को किससे दिखा दिया हम लोग, बी से। सर ये लोग मिलकर के कितना दिन में कर देगा, हम बोले छह दिन में। तो यहाँ पे क्या लिख दीजिए आप लोग, छह लिख दीजिए। बात समय है क्या, हम बोले हाँ। कितना बात, हाँ ठीक है सर, समझ आ गया। आगे बोलता है एक अगर आदमी अकेले करेगा तो दस दिन में कर देगा। हम बोले अगर मैन ये अकेले काम करेगा तो कितना दिन कर देगा, दस दिन में।
बोला सर अगर ये महिला अगर अकेले करेगी तो ये काम को कितना दिन में करेगी कि 24 दिन में, ठीक है। तो सर अगर वुमेन अकेली करेगी तो कितना दिन में, 24 दिन में। ध्यान सुनिएगा। आप बोलो सर इतने बड़े बड़े टर्म का एलसीएम कैसे लेते हैं? हम बोले आप मेरा वीडियो सर्च करना यूट्यूब पर, है ना, जो भी आप क्वेश्चन आंसर सेशन प्रोग्राम पढ़ा रहा हूँ मैं आप तमाम ऐसा ही बच्चे को बोलना चाहूँगा, सुनिए ध्यान से। नंबर सिस्टम में पूरा पढ़ा के अभी जस्ट रिसेंट में छोड़ के रख दिया हूँ, कहाँ, आपके Competition Community के YouTube Channel पे। आपको पूरी डिटेल में, मुझे लगता है उससे बाहर कोई भी एग्जाम पैन इंडिया में नहीं आ सकता है। एक बार सर्च कर लीजिएगा नंबर सिस्टम में डिविजिबिलिटी, यूनिट डिजिट जो भी आपका है वहाँ पे टॉपिक पूरे टॉपिक वाइज कवर अप कर दिया हूँ, छः वीडियो वहाँ पढ़ा दिया हूँ खाली नंबर सिस्टम पे। स्क्वायर स्क्वायर रूट अलग कर दिया हूँ वहाँ पे आपको हम, ठीक है। एलसीएम एचसीएफ का है ना अलग वीडियो बना दिया हूँ, सर्च इंडाइसेस की अलग बना दिया हूँ, सिंप्लीफिकेशन का अलग बना दिया हूँ। तभी तब तक आप लोग जो बच्चे बैठे हुए हैं तब तक वो काम जरूर कर लीजिएगा। इतनी बेहतरीन पढ़ा दिया हूँ, मुझे लगता है उससे बाहर कोई एग्जाम टच नहीं कर सकती है, ठीक है। हालांकि यहाँ पे मैं एलसीएम का तरीका आपको बता रहा हूँ। सर ये छः दस और बारह चौबीस का एलसीएम कितना होगा? हम बोले 120 हो जाएगा। इसका मतलब सर टोटल work कितना हो जाएगा? हम बोले टोटल work हो जाएगा हमारा कितना, 120। और ये सर एफिशिएंसी के बारे में कुछ बोलोगे? हम बोले हाँ बताइए एफिशिएंसी, ये तो टाइम दिया था। हम बोले ठीक है एफिशिएंसी के बारे में बोलिएगा। सर छः से डिवाइड करें, हम बोले बताइए कितना बार में? सर ये बीस बार में जाएगा, ठीक है। दस से डिवाइड करूं क्या? हम बोले दस को डिवाइड करेंगे क्या हो जाएगा, बारह बार में, ठीक है। चौबीस से डिवाइड करें कितना हो जाएगा, पाँच बार में। बात समझ आया क्या? हम बोले ठीक है आइए अब समझते हैं। अब सर ये क्या हो जाएगा, हम बोले एफिशिएंसी निकल गया। लेकिन एक बात बताओ, सवाल क्या बोला था, बोला सर लड़का अगर अकेले इस काम को कितना दिन में कर पाएगा? ध्यान सुनिए, अगर लड़के का पूछा है तो याद देखिए लड़के की एफिशिएंसी होनी चाहिए। सर लड़का का अकेले का एफिशिएंसी है क्या? हम बोले ध्यान से देख लीजिए आप यहाँ पे क्या कैसे सर ध्यान देंगे। हम बोले देखो यहाँ पे एक महिला एक दिन में कितना काम करेगी, पाँच। एक आदमी एक दिन में कितना काम करेगा, बारह। बारह और पाँच कितना होता है, सत्रह। लेकिन ये तीनों मिलकर कितना कर रहा, बीस। तो यार भैया एक्चुअली बताओ, बीस में सत्रह काम मैन वुमेन कर लिया, मतलब तीन काम किसका होगा बोलो एक दिन में, बॉयज का। मतलब एक दिन में किया गया काम को एफिशिएंसी बोलते हैं, मतलब बॉयज का एफिशिएंसी सर आ गया, यह एफिशिएंसी ऑफ क्या, बॉयज। मतलब बॉयज जो है सो एक दिन में कितना काम करेगा मेरे दोस्त, तीन। बोला सर इस काम को कितना दिन में बॉयज अकेले करेगा? हम बोले सुनो टाइम ऑफ बॉयज बराबर सर टोटल work, सर एक सौ टोटल work एक सौ बीस है। हम बोले बॉयज की एफिशिएंसी एक दिन में कितना है सर, अभी तीन निकाले। हम बोले तीन से अगर आप डिवाइड कर देंगे तो उम्मीद करते हैं कि चालीस दिन आपका क्या होगा गाइज, आंसर आ जाएगा। तो forty days is your right answer. तो गाइज कहाँ पे ऑप्शन है एक बार आप देख सकते हैं, forty is your option number B, ठीक है। तो जल्दी से गाइज स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे हम लोग मुलाकात करते हैं, फटाफट से आगे हम लोग बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए गाइज अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे क्या रहेगा, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये रहा अगला सवाल आपका, एक बहुत ही उम्दा खूबसूरत सवाल है। देखते इस सवाल को आप किस तरीके से हैंडल करेंगे, देखते हैं हम लोग, आइए बात करते हैं। बोला सर हरि और मोहन एक काम को क्रमशः बीस और पच्चीस दिन में कर सकते हैं, बहुत बढ़िया। देखिए एक साथ दस दिन काम करने के बाद उन्होंने बीमार होने के कारण काम छोड़ दिया और श्याम ने बाकी काम तीन दिन में खत्म कर दिया, तो श्याम को अकेले इस काम को करने में कितना दिन लगेगा? बहुत उम्दा सवाल है। इस तरह के सवालों में गाइस आपको ये समझ नहीं आएगा कि हम शुरुआत कहाँ से करें, हम आमतौर पे आपको ये समझा के रखे हैं कि देखिएगा कि जिसका जिसका टाइम है उसको यहाँ पे लिख दीजिए, लेकिन सर वो कौन सा टाइम है यहाँ पर बच्चे एक बार मिस्टेक कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे दो आदमी का नाम पहले यहाँ पे दिया था हरी और एक हमारा कौन था मोहन, ठीक है। ये 20 दिन में किसी काम को कर सकता है और ये गाइज ये कर सकता है 25 दिन में। तब एक बच्चा तुरंत सवाल करेगा कि सर आपने यहाँ पे श्याम का नाम क्यों नहीं लिखा, ये सवाल आपका आएगा, ये मुझे पता है, ठीक है। तो मैंने गाइस सुनो, ये श्याम जो है ना, ये श्याम बचा हुआ काम को जो है सो तीन दिन में खत्म करता है। क्या आप ये बता सकते हैं क्या कि टोटल काम को करने में श्याम को कितना दिन लगेगा? अरे सर वो कैसे बता सकते हैं, हम बोले तब उसको हटा दो, क्योंकि यहां पर वही व्यक्ति को लिखना है जिसका टोटल काम को करने में समय लगा हुआ है। टोटल काम को करने में जो समय लगा गया उसी को यहाँ पे लिखना पड़ता है। बात समझ में आ गया? हाँ सर समझ में आ गया। तो याद रखिए इस बात को, ठीक है। तो यहाँ पर हम श्याम को क्यों नहीं लिखे, क्योंकि वो बचा हुआ काम को कर रहा है, टोटल काम को कितना दिन में करेगा इसकी जानकारी नहीं है, ठीक है सर। सवाल को प्रोसीड करते हैं, हम बोले ठीक है आइए, इसकी एलसीएम आपको समझ आ गया। हम बोले हाँ सर वो तो हंड्रेड दिख रहा है हमको, हम बोले लिख लिया यहाँ पे इसका हंड्रेड एलसीएम होगा, ये हमारा टोटल work हो गया। हम बोले बहुत बढ़िया गाइस, आइए बात करते हैं सर ये एफिशिएंसी की बात करें, हम बोले हाँ बीस से डिवाइड करिए कितना बार में, पाँच बार में, पच्चीस से डिवाइड करिए कितना बार में, चार बार में। बात समझ आया क्या? हम बोले ठीक है सर, एक बात मुझे बताइए, इसका मतलब हरी एक दिन में पाँच काम करेगा और मोहन जो है, मोहन है क्या, हाँ मोहन एक दिन में कितना काम करेंगे, चार काम। बहुत बढ़िया। बोला सर ये लोग एक साथ दस दिन तक काम किया। हम बोले दस दिन तक काम किया। हम बोले रुक जाइए, एक बात बताइए मुझे कि ये दोनों मिल करके एक दिन में कितना काम कर सकता है? सर ये पांच और ये चार दोनों मिल करके एक दिन में कितना काम करेगा? सर ये एक दिन में मिलकर दोनों को नौ काम करेगा। और अगर ये लोग दस दिन काम कर देगा, दस से गुना करके पता करिए कितना काम हो गया। अरे सर नब्बे काम तो ये लोग दोनों मिल करके कर देगा। और इसके बाद दोनों बीमार पड़ने के कारण छोड़ दिया। इसका मतलब सर सौ में से समझिएगा, हरी और मोहन ने ये सौ में से नब्बे काम तो करके चला गया था। सर कितना दिन में? हम बोले दस दिन में करके चला गया था। इसका मतलब अभी भी कुछ काम बचा क्या? हम बोले हाँ बच गया ना सर। अब काम कितना बच गया बोलिए? सर ये काम बच गया कितना, दस काम। कितना बच गया, दस। देख लीजिएगा आप, ठीक है सर दस बच गया। हम बोले हाँ। अब मेरा बात ध्यान से ध्यान सुनिएगा, यही बचा हुआ काम को जो है सो श्याम कितना दिन में कर रहा है सर? ये तीन दिन में कर रहा है। कितना दिन में मेरे भाई? तीन दिन में। हम बोले तो सर सवाल क्या बोला था, पूरे काम यानी हंड्रेड काम को श्याम कितना दिन में कर रहा है। यही के बाद बच्चा घबरा जाओगे आप लोग, क्योंकि आप ये बोलोगे सर श्याम का तो एफिशिएंसी दिया ही नहीं है, काम को हम प्रोसीड करूं कैसे? हम बोले ध्यान सुनिएगा, हम बताते हैं कैसे करना आपको। यहाँ से यहाँ तक क्लियर है? हम बोले हाँ सर क्लियर है, आइए ध्यान सुनिए। सर ये श्याम है, हम बोले हाँ। श्याम को ये दस काम को करने में कितना दिन लग गया? सर ये तीन दिन लग गया। यहां से मैं लगाऊंगा यूनिटरी मेथड है ना सर, ये एक काम को करने में कितना दिन लग जाएगा, तीन बटे कितना, दस। सर हमको एक काम नहीं चाहिए, हम बोले तो कितना चाहिए बताइए ना। सर हमको एक काम नहीं, हमको सौ काम चाहिए। तो गाइस यहाँ पे सौ लिख दूं तो सर सौ काम के लिए कैलकुलेशन में यहाँ पे माफी चाहूंगा, कैलकुलेशन में उधर कर दूं, आप, आप समझ जाओगे, ठीक है। हम बोले ठीक है सर। तो गाइस सौ काम के लिए जो है सो क्या हो जाएगा, ये तीन बटे दस और ये गुने क्या हो जाएगा हमारा सौ। तो सर ये क्या हो जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा, यहाँ से हो जाएगा हमारा कितना, तीस दिन। तो ये पूरा काम करेगा तीस दिन में। देखिए ऑप्शन नंबर कौन सा है, एक बार आप तीस दिन है कि नहीं है, ऑप्शन नंबर ए है, देख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन को प्रोसीड करिए, कभी फंसने नहीं दूंगा मैं, ठीक। जल्दी से फटाफट से स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे हम आगे मुलाकात करते हैं। जल्दी से गाइस इसको नोट डाउन कर लीजिए, ठीक। चलिए।
अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे गए ये रहा। इस तरह के सवालों कैसे आप डील करोगे, आइए बात करते हैं, ठीक है। बोला सर सेम सवाल है, हम बोले हाँ कैसे सवाल है, सेम देख लेते हैं, बहुत अच्छा सवाल है, इस वजह से इसको थोड़ा सा मैं आपको डिटेल बता देता हूँ। बोला सर ए और बी ने काम को कितना 50 और 80 दिन में कर सकते हैं, तो हम बोले ठीक है। और आगे बोला कि सर उन्होंने देखो अभी वही सवाल को पीछे किए थे उसी को थोड़ा सा ये लोग क्या किया है डिटेल वे में लेके चला गया। हम बोले कोई दिक्कत नहीं है। बोला वो लोग काम करने का स्टार्ट किया एक साथ, हम बोले ठीक है। अब आफ्टर सम डेज ना कुछ दिन के बाद, यहीं पर बच्चे आप लोग फंसते नजर आते हो, पता कुछ दिन अगर वो बोल देता तो आप फंस जाते हो। सर किसे फंस जाते हैं, हम बोले एक बार मुझे बताइए कि अभी तक जो अभी सवाल पिछला था 10 दिन के बाद बोला था, आपने क्या किया था 10 से गुना किया था, यहाँ पे कुछ दिन बोला था आपके लिए कुछ आगे बढ़ने का रास्ता नहीं है। हम बोले ठीक है सवाल की शुरुआत कैसे करें, हम बोले वही काम करना है, ये ए ले लीजिएगा, इसको आप बी ले लीजिए, इसका टाइम देख लीजिएगा इस कितना दिया है सर, इसका टाइम है 50 और इसका टाइम कितना है 80। सर ये 50 और 80 का एलसीएम बताइएगा, हम बोले एलसीएम हमको दिख रहा है कितना 400, और यही 400 होता है हमारा क्या टोटल work. सर ठीक है टोटल work में आ गया, एफिशिएंसी के बारे में बोलिएगा, हम बोले ठीक है एफिशिएंसी आपको यहाँ पे हम निकाल देते हैं। समझिए 50 से डिवाइड बार करेंगे ये 8 बार में डिवाइड होगा और ये अगर 80 से करेंगे तो ये 5 बार में होगा, मतलब सर ये दोनों की एफिशिएंसी आपको पता चल गया है ना। हाँ सर एफिशिएंसी पता चल गया, टोटल work पता चल गया। ये सवाल पढ़ते हैं क्या बोल रहा है। बोला ये लोग सर एक साथ काम करना शुरू किया, लेकिन शुरू करने के बाद कुछ दिन के बाद ये लोग क्या किया सर काम छोड़ के, मतलब है ना कुछ दिन के बाद क्या किया, ए ने काम को छोड़कर चला गया। अच्छा ए ने छोड़ के चला गया तो सर अब बचेगा कौन, हम बोले बी बचेगा, ठीक है। अब वही बोला था एंड होल work जो है सो कंप्लीट कितना दिन में, 48 दिन में। तो यार दोनों ने मिलकर के काम शुरू किया, कुछ दिन काम हुआ और एक काम छोड़कर चला जाता है और उसके बाद जो है सो बी ही बचता होगा, लेकिन पूरे प्रोस पूरे काम जो है सो 48 दिन में फिनिश हुआ है। तो बोला सवाल ए ने कितना दिन में छोड़ा है, बहुत उम्दा सवाल है, इसको आप जल्दी से हटा लूंगा यहाँ पे, बस इतना देखिएगा, जहाँ जहाँ ए दिखेगा वहाँ पे 8 रख दूंगा, जहाँ जहाँ बी दिखेगा वहाँ पे 5 रख दूंगा और टोटल work आपको 400 है। यही टोटल work आपको करवाना है। आइए देखते हैं सर किस तरीके से करा सकते हैं, जल्दी से इसको आप क्या कर लीजिए नोट डाउन कर लीजिए, ठीक। मैं इसको हटा रहा हूँ यहाँ से, इस समझ जाना, इस पार्ट को हटाना जरूरी है हमारे लिए, ठीक है, हटा रहा हूँ, ठीक है, सही है। सर टोटल work को क्या करो, टोटल work के बराबर करेंगे, हम बोले टोटल work कितना 400, डन, समझिएगा। हम बोले हाँ सर ए और बी इस काम की शुरुआत किया सर, ठीक है कर दिए, कितना दिन किया, बोले हमको नहीं पता मेरे भाई। तो हम बोले सर देखिए डी दिन किए होंगे, डी दिन। अब समझा गया किसने काम छोड़ दिया सर, अब काम छोड़ दिया किसने, ए ने। अब कौन बचेगा, सिर्फ बी बचेगा सर। तो आइए सर अब बी कितना दिन में काम करेगा, हम बोले भैया बताओ टोटल तो 48 दिन में काम ही खत्म हुआ है, 48 दिन में अगर काम खत्म हुआ उसमें डी दिन तुम करिए चुके हो, तो जो, जो डी दिन की उसे घटा दो, तो सर 48 में से डी को क्या करना पड़ेगा, हम बोले माइनस करना पड़ेगा और क्या, तो इतना दिन में करेगा। इसको अब एक ही काम करना है, जहां जहां ए दिखेगा 8, जहां जहां बी दिखेगा 5, तो इसको जैसे प्लग इन कर देंगे तो आपका आंसर आपके पास होगा। देख लीजिए सर ये 400 रहने दे, हम बोले हाँ रहने दीजिए, यहाँ पे रख दूँ, हम बोले सर 8, बी के जगह पर 5 और ये डी जो है सो अभी भी आप रहने दीजिए क्योंकि इसकी का मान तो चाहिए आपको, ठीक है सर। ये बी के जगह पर रख देंगे 5, सर ये हो जाएगा 48 और ये हमारा क्या हो जाएगा एच डी। देखिए कैलकुलेशन किस तरीके से करते हैं आप, किस अंदाज में करते हैं। सर ये 400 होगा, हम बोले होना ही चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है। सर ये देखिए यहाँ पे आठ पाँच तेरह, तेरह डी हो जाएगा, डायरेक्ट लिख रहा हूँ तेरह डी, ठीक है। चलिए सर ये 48 पंचे कितना होता है, हम बोले 240, टेबल उम्मीद करते हैं आपको याद होगा। सर 48 पंचे दो चालीस होगा और यहाँ पर हो जाएगा सर माइनस का फाइव डी। आप मुझे बताइएगा इस क्या कि सर ये तेरह डी में पाँच डी जाएगा कितना बचेगा, आठ डी, ठीक है, कितना दिन बचेगा, कितना आठ डी बचेगा। ध्यान सुनिएगा, क्या करोगे सर, हम बोले 240 को इधर घटा दो और इधर तेरह डी पाँच डी रहने दो, तेरह में से पाँच से घटेगा रहने दो। हम बोले ठीक है सर रहने देते हैं। चलिए सर ये 400 में हम 240 को घटा रहे हैं, हम बोले घटा दीजिए, और इधर बचेगा सर कितना, हम बोले कितना बचेगा, आठ डी बचेगा। क्यों, तेरह में से पाँच जगह आठ बचेगा। हम बोले ठीक है, इसको यहाँ पे कैलकुलेट करके मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। हम बोले सर एक चीज बताइए, हम बोले क्या बताएं बताओ सर, बताना आपको ये है। हम बोले क्या बताओ जल्दी से बताओ सर, ये आठ डी का तो मान तो यहाँ पे दे दिया। हम बोले हाँ बिल्कुल दे दिया है। हम बोले कितना दिया है, अरे सर यहाँ पर देखिए ना घर के बचेगा 160। हम बोले चिपका दीजिए ना, 160 यहाँ पे चिपकाइए आप, कोई दिक्कत नहीं है। सर ये आठ से कैंसिल करिए 20 बार में। हम बोले हाँ, तो डी बराबर कितना निकला, हम बोले कितना निकला 20 दिन। तो सर ये जो काम जो ए ने छोड़ के गया होगा 20 दिन के बाद गया होगा मेरे दोस्त, और ऑप्शन नंबर सी को आपको टिक करना है। तो इस तरीके से हर एक टाइप के सवाल को मैं आपको टाइम एंड work में कवर अप करके जाऊंगा और आप आराम से पेपर जाके दीजिए निश्चिंत होकर। स्क्रीनशॉट लीजिए, फटाफट से आगे बढ़ते हैं, मुलाकात करते हैं अगले सवाल के साथ जो कि आपकी स्क्रीन पे ये रहेगा, ठीक है। चलिए अब सवाल ये बहुत अच्छा सवाल है, हम बोले हाँ बहुत अच्छा सवाल है। इस तरह के सवालों को आप किस तरह हैंडल करोगे एक बार हम जरूर बता देना चाहेंगे, ठीक है, ठीक है, ठीक। चलिए चलिए अगला सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन पे, देखिए आंसर देखिए, बहुत ही उम्दा सवाल है, आइए देखते हैं क्या करना है आपको, ठीक। सर ए और बी जो है सो देखिए समझिएगा, ए और बी किसी काम को 20 दिन और 30 दिन में कर सकते हैं। हम बोले बहुत बढ़िया, आइए यहाँ पर ये बोला they work together for some days, बोला इन लोगों ने मिलकर कुछ दिन काम किया एक साथ, और उस तरह से बोलता है सर बी ने काम को रोक दिया बीच में। ये क्वेश्चन को इतनी इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए आप कि बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में गाइस ये क्या है सवाल बनी है। इस तरह सवाल आपको बार बार परेशान कर सकती है, तो कहीं ना कहीं इस बात का विशेष तौर पर आपको ख्याल रखना होगा, ठीक है सर, रखेंगे। आइए सर यहाँ पे ए था, यहाँ पे बी था, हम बोले बहुत बढ़िया, आइए बात कर लेते हैं फिर हम लोग, ठीक है। सर ए और बी के बारे में क्या बोला है देख लीजिए, ए किसी काम को 20 दिन में करेगा, ये किसी काम को कितना दिन में करेगा एज सर ये किसी काम को 30 दिन में करेगा। सबसे पहला काम होता है इसका हम लोग क्या करते हैं सर एफिशिएंसी निकाल लेंगे, है ना। इसका एलसीएम लेकर क्या हो जाएगा, एलसीएम हो जाएगा हमारा 60 है, तो सर ये टोटल work कितना हो जाएगा, हम बोले 60 हो जाएगा। सर दूसरा स्टेप ने क्या बोला था, हम बोले क्या बोले थे एफिशिएंसी निकालना, तो सर 60 को 20 से डिवाइड करो कितना बार में, 3 बार में, ये 30 से करो कितना बार में, 2 बार में, ठीक है। तो सर उम्मीद करते हैं यहाँ तक क्लियर है, हाँ सर क्लियर है। आइए शुरुआत करते हैं। बोला दोनों ने मिल करके, क्यों आप यहीं पर आप मिस्टेक कर जाओगे, क्योंकि सर यहां से कहाँ शुरू करूं कहां से शुरू नहीं करूं ये तकलीफ होता है। हम बोले जब दोनों मिल करके शुरू करेगा मतलब ये 3 काम करेगा ये 2 5, लेकिन कितने दिन काम किया इसकी कोई जानकारी है नहीं सर। तो हम बोले यहाँ शुरू करने का फायदा क्या है, कोई फायदा नहीं है, क्योंकि बीच में कुछ दिन के बाद ए ने काम छोड़ दिया। और आगे एक लाइन बोला था, हम बोले क्या बोला था बताओ तो सर, आगे ये बोला था कि ए जो है सो देखिएगा यहाँ पे, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, यदि ए शेष काम को जो है सो शेष दिनों में काम जो करते हैं वो 10 दिन में कर देते हैं, मतलब बची हुई काम को ए ने 10 दिन में पूरा कर देता है। तो बोला कि सर बी कितने दिन के बाद छोड़े। तो ये सवाल में सबसे इंपॉर्टेंट है कि हम क्वेश्चन की शुरुआत कहां से करें। तो याद रखिएगा हम शुरुआत इस जगह से करेंगे। इसका मतलब कैसे, हम बोले कौन सा आदमी है जो काम छोड़कर जा रहा है, सर ये जो है सो ए जो ये जो है सो बी जो है सो काम छोड़ रहा है, हम बोले बी को भूल जाना फिलहाल, ठीक है।
वहाँ छोड़ देना। आप हमेशा बचे हुए काम पे फोकस करो कि आखिर काम बचा कितना था जिसको ए ने जो है सो दस दिन में पूरा किया। सर कैसे पता चलेगा? हम ले लो, देखो यहाँ पे बचा हुआ काम निकाल देता हूँ। यहाँ पे देखो, यहाँ पे रेस्ट work हम यहाँ पे आपको निकाल दे रहा हूँ। कैसे निकलेगा सर? हम बोले आप मुझे बता रहा हूँ, सुनो, ए जो है सो एक दिन में कितना काम कर सकता है? अरे सर वो तो तीन काम करेगा। हम बोले तीन के रफ्तार से अगर वो दस दिन में बचा हुआ काम कर रहा है, इसका मतलब बचा हुआ काम कितना रहा होगा? अरे सर इसका मतलब बचा हुआ काम कितना रहा होगा? तीस। तो मेरा सवाल का जवाब दीजिए, टोटल साठ काम था जिसमें से तीस काम अभी बच गया है। हम बोले ठीक है, तो सर इसका मतलब तीस काम जो बच गया तो उसको घटा देंगे, तो जो तीस काम रहा होगा यही वो तीस काम होगा जो दोनों ने साथ साथ मिलकर किया होगा। टोटल काम में बचा हुआ काम घटा देंगे मेरे दोस्त, तो कौन से काम निकल जाएगा? सर यही वही काम है जो दोनों ने मिलकर के साथ साथ किए होंगे। हम बोले ठीक है, देख लो अब साथ में कितना दिन किया, यहाँ पे निकाल देता हूँ। देखो सर दोनों ने ए और बी ने मिलकर कितना दिन में किया पता चल जाएगा। हम बोले दोनों मिलकर के, तो इसका दोनों का कंबाइंड एफिशिएंसी भाग दे दो। सर ये दो काम कर रहा है, ये तीन काम, पांच काम, तो पांच से भाग दे दो तो सर छह आ गया। हम बोले यही आंसर हो जाएगा। इसका मतलब ये लोग छह दिन ही साथ में काम किया है और छह दिन के बाद क्या हो गया, किसने छोड़ दिया? सर बी ने छोड़ दिया। तो देखो आंसर कौन सा गया, ऑप्शन नंबर कौन सा ए है। तो उम्मीद करते हैं ये छह दिन आपको समझ में आया होगा। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए फटाफट से। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, ध्यान सुनिएगा। एक सवाल सर क्या है, हम बोले यही देख लेते हैं क्या है सवाल, बहुत उम्दा सवाल है। हम बोले शुरुआत कैसे करते हैं, देखते हैं यहाँ पे। इस तरह के सवालों में खास करके आपके लिए महत्वपूर्ण इसलिए होगा कि ये वो सवाल है जो मुझे लगता है आज के टाइम में वनडे एग्जाम में है ना, अलग अलग एग्जाम की किसी एक एग्जाम को उठा लो दस से पंद्रह बार पूछा गया सिर्फ एक एक एग्जाम में, इसलिए सवाल को थोड़ा सा इंपॉर्टेंट मार्क करके आगे बढ़िएगा। कितने आसान से करा दूंगा ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बस आप थोड़ा आगे तो बढ़िए। हम बोले ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। बोला सर ए और बी किसी काम को मिल करके कितने दिन में कर सकते हैं? तीस दिन में, ठीक है, यहाँ मिल करके। हम बोले ए और बी किसी काम को मिल करके कितना दिन में कर सकते हैं? तीस दिन में, यहाँ पे हम तीस ले लेंगे, डन, ठीक है सर। बोला सर बी और सी किसी काम को मिल करके कितना दिन में करेगा? हम बोले सर देखिए बी और सी मिल करके इस काम को करेगा कितना दिन में? चौबीस दिन में, यहाँ पे हम चौबीस ले लिए, डन। और आगे बोला सर ए और सी मिल करके जो है सो कितना दिन में कर रहा है? तो सर ए और सी इस काम को मिलकर कितना दिन में कर रहा है? बीस दिन में, तो यहाँ पे क्या ले लेंगे हम लोग, बीस ले लेंगे। अब सर समझ में आ गया? हम बोले हाँ। ये क्या दिया था? हम बोले टाइम दिया हुआ था। तो इसके बाद आप क्या बोले थे? हम बोले इसके बाद बोले थे इन तीनों का एलसीएम लेकर के एफिशिएंसी तक की सफर को तय करना। सर ये तो बड़ा आसान हो गया। हम बोले क्या हो गया सर? तीनों के एलसीएम में हमको दिख रहा है। हम बोले कितना दिख रहा है सर? एक सौ बीस दिख रहा है ना। हम बोले बहुत बढ़िया, इसका मतलब टोटल work आप यहाँ पे निकाल चुके हैं एक सौ बीस। अब दूसरी स्टेप जो हमारा था गाइस वो हमारा एफिशिएंसी का था, जो मुझे उम्मीद है कि अभी आपको समझ में आएगा। सर एफिशिएंसी क्या करोगे? देखो तीस से गाइस डिवाइड करें एक सौ बीस को तो ये क्या हो जाएगा चार बार में, ठीक है सर। चौबीस से डिवाइड करेंगे तो कितना बार में जाएगा हमारा, पांच बार में, समझिए, ठीक है। और सर ये बीस से भाग देंगे कितना बार में जाएगा हमारा, छह बार में। तो ये क्या निकल गया एफिशिएंसी। हम बोले किसकी एफिशिएंसी? तब आप बोलोगे सर ये बात तो बहुत अच्छा दिलाए। हम बोले ये चार काम ए बी दोनों मिल करके कर रही है सर, ये पांच काम बी और सी मिल के कर रही है और ए और सी तीनों मिल के कर रही है। सवाल ये नहीं बोला था, बोला सर अकेले ए को ये काम को पूरा करने में यहाँ पे लिखा था ना, अच्छा आगे कि छह दिन जो ऐसे लोग काम किया, फर्स्ट छह दिन ये लोग तीनों मिलकर के काम किया है, हम बोले किया है, हाँ। उसके बाद जो काम बच गया था उसको ए ने अकेले कितना दिन में किया, तो टाइम एंड work में याद रखिए जिसका अकेले का काम पूछा गया मेरे दोस्त, उसकी एफिशिएंसी आपके पास होनी चाहिए। बात समझ में आया क्या? हाँ सर। तो ए का एफिशिएंसी अकेले है नहीं है, और यहीं पर आप फंस जाओगे, आप निकालने में असमर्थ महसूस करोगे, लेकिन आज के बाद नहीं। चलिए कैसे शुरू करते हैं, समझिए ध्यान से। सर कैसे निकालेंगे? हम बोले तीनों एफिशिएंसी जोड़ दो और इसको भी तीनों जोड़ो, तो यहाँ पे जोड़ दे, हम बोले हाँ A plus B plus B plus C, समझिएगा किस तरह से निकालते हैं हम लोग, ठीक है। और सर यहाँ से क्या हो जाएगा, है ना, यहाँ से हो जाएगा सर हमारा क्या, ए प्लस सी, यहाँ पे ए ए सी कर लो या सी ए कर लो, बात बराबर है, ठीक है। सर ये हो जाएगा हमारा ए और सी बराबर, सबकी एफिशिएंसी जोड़ दे, हम बोले जोड़ दीजिए। सर कितना हो जाएगा, हम बोले छः पाँच ग्यारह और चार कितना हो जाएगा पंद्रह। थोड़ा गौर करिएगा यहाँ पे सर, जोड़ेंगे तो ए भी दो बार दिख रहा, बी भी दो बार, सी भी दो बार, तो दो को कॉमन कर लिया जाए, हम बोले कॉमन कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा ए प्लस बी प्लस कितना सी, और ये बराबर कितना हो जाएगा हमारा पंद्रह। ध्यान सुनिएगा, हम बोले ठीक है सर, हम बोले अच्छा दो से डिवाइड कर दूं, हम बोले कटा दीजिए। देखिए यहाँ पे सर जब दो से कटा देंगे तो ये कितना बार हो जाएगा सर, ये साढ़े सात बार में कट जाएगा। तो यहाँ से एक लाइन समझ में आया, हम बोले क्या समझ में आया सर, ये तीनों मिल करके ना, कौन, ए बी और सी, तीनों मिल करके एक दिन में कितना काम करेगा मेरे दोस्त, ये काम करेगा कितना साढ़े सात। तो ये सबसे पहला लाइन ये उम्मीद रखिएगा कि तीनों मिल करके एक दिन में कितना काम करेगा सात। और एफिशिएंसी सबका निकालने का तरीका बताऊं क्या, हम बोले अच्छा ए का चाहिए, हम बोले हाँ सर ए का चाहिए। हम बोले क्या करेंगे, हम बोले अगर इन तीनों में से ए को छोड़ करके बी और सी का अगर एफिशिएंसी घटा दोगे तो ए का नहीं निकल जाएगा। हम बोले बड़ा अच्छा बात बोले सर, हम बोले ठीक है, ए का कैसे निकलेगा, हम बोले ध्यान सुनिए, ए बी और सी तीनों में से अगर मेरे दोस्त बी और सी का घटा देंगे तो काम नहीं चल जाएगा। अरे हाँ सर घट जाएगा। हम बोले बताइएगा थोड़ा सर इसका कितना है, हम बोले इसका 7.5। हम बोले बी और सी का यहाँ से देख सकते हैं, हम बोले हाँ सर ये तो हमारा पांच है, हम बोले घटा दीजिएगा। तो यहाँ से बोल सकते हैं सर ए का जो एफिशिएंसी आया तो आया हमारा 2.5। तो ए का एफिशिएंसी इस्तेमाल होने वाला सवाल में है और तीनों का इस्तेमाल होने वाला, इतना लिख लीजिए। क्या अगर बी का चाहिए तो क्या करते सर, ए बी सी में ए सी का घटा लेते, सी का चाहिए तो क्या होगा सर, ए बी को घटा लेते ए बी सी में से, ठीक। तो यहाँ से जल्दी से लिख लीजिए, यहाँ से मैं रफ करने वाला हूँ क्योंकि मुझे आगे क्वेश्चन को प्रोसीड करके आंसर देना है। सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन स्लाइड का यही था, याद रखिएगा, ठीक है। जल्दी से इसको अब लिख लीजिए, एफिशिएंसी निकालने का तरीका समझ में आ गया, यहीं पे फंसोगे आप, ठीक। चलिए सर यहाँ से हम आगे बढ़े, हम बोले हाँ आगे बढ़ना चाहिए, ध्यान सुनिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते गाइज, ठीक। हम बोले क्या, बोले सवाल ने बस इतना कहा था, हम बोले क्या सर तीनों मिल करके एक दिन में कितना, छह दिन तक काम किया, देखो ना कितना दिन तक काम किया मेरे दोस्त, छह दिन तक। हम बोले ठीक है आइए, 120 काम था सर, हम बोले हाँ। यहाँ पर देखिएगा A plus B plus C ने मिल करके किया, हम बोले कितना, बोले सर एक चीज बताइए कितना काम किया, हम बोले बताओ कितना काम किया सर, वो काम जो किया है ना, हम बोले कितना, इसको थोड़ा उधर खिसका देता हूँ, ठीक है, ज़्यादा बेटर होगा आपके लिए, ठीक ठीक है सर। आइए ध्यान से सुनिएगा सर, ये जो है ना इधर ले जाओ, हम बोले हाँ ठीक है, एक सौ बीस काम, एक सौ बीस काम, ठीक है, समझिए सर ये लोग क्या किया है, साढ़े सात के रफ्तार से जो है सो छह दिन तक काम किया, कितना काम कर लिया होगा? हम बोले पंद्रह या कितना होता है पैंतालीस, तो सर ये लोग पैंतालीस काम कर चुका कितने दिन में, छह दिन में, ठीक है। हम बोले ठीक है सर। तो गाइस मुझे बताइएगा पैंतालीस अगर घटा दिया जाए तो क्या होगा? अब बोले सर पैंतालीस घटा देंगे कितना बचेगा? हम बोले पचहत्तर बचेगा। कितना बचेगा गाइस? पचहत्तर बचेगा। कितना बचेगा? पचहत्तर। तो यही पचहत्तर कम कौन करेगा? बचा हुआ ए। हम बोले ठीक है, अब यहाँ से ए का एफिशिएंसी भाग दे दो आप। हाँ ठीक है सर, यहाँ पे देखिए यही काम करेगा कौन? ए। तो सर ये अगर एफिशिएंसी ए अगर बात करें तो एफिशिएंसी ए से भाग दे दो ना सर, किसको? पचहत्तर को बचा हुआ काम को सर दो टू पॉइंट फाइव, तो टू पॉइंट फाइव से कटा देंगे तो कितना हो जाएगा बोलो सर? ये हो जाएगा हमारा कितना, तीस बार में आना चाहिए। कितना हो जाएगा हमारा तीस, क्यों पाँच बटे कितना हो जाएगा दो, पाँच से पंद्रह गुने दो तीस। कौन सा ऑप्शन है गाइस आपका? तीस, ऑप्शन नंबर ए देख सकते हैं। तो इस तरीके से गाइस उम्दा सवाल था, आप उम्मीद करते हैं कि किए होंगे। चलिए आगे हम लोग मूव करते हैं, स्क्रीनशॉट उम्मीद करते हैं ले चुके होंगे। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, ठीक है। क्या बोला सर? ध्यान से, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, अल्टरनेट वाला सवाल है। ये अल्टरनेट वाले जितने सवाल होते हैं आपके लिए काफी महत्वपूर्ण सवाल होते हैं, जिसको ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक। चलिए अगला यहाँ देखा सर ये क्या है? बोला ए सर, बोले हम बोले ए किसी काम को दस दिन में कर सकता है, बहुत बढ़िया, और बी किसी काम को मेरे दोस्त पंद्रह दिन में कर सकता है। हम बोले ठीक है सर कर सकता है। हम बोले ये क्या है? हम बोले सर इसका क्या कर रहा है एलसीएम। बोले कितना हो जाएगा सर? ये एलसीएम हो जाएगा तीस, और इसी को हम लोग क्या बोलते थे? टोटल work. हम बोले बहुत बढ़िया, टोटल work बोलते थे, गुड। सर आप क्या करें? हम बोले एफिशिएंसी निकालेंगे। सर एफिशिएंसी कैसे निकलेगा? ध्यान सुनिएगा, ठीक है। सर एफिशिएंसी कैसे निकलेगा? हम बोले ध्यान सुन लो, इधर क्या है। हम बोले यहाँ पे देखिएगा ये दस से डिवाइड करो सर, ये तीन बार में और ये हमारा कितना हो जाएगा दो बार में। सर ये बोलता सर काम को अल्टरनेट किया जाएगा। हम बोले अल्टरनेट वाले क्वेश्चन में एक चीज क्वेश्चन में जरूर ढूंढ लीजिएगा। क्या ढूंढना है सर? हम बोले ये ढूंढ लीजिएगा कि काम की शुरुआत किसने किया ना। अगर ए ने किया तो अलग आंसर आएगा, बी ने किया तो आंसर अलग आएगा, नहीं तो आपको सवाल में गलतियां दिखेगी। ठीक है सर, यहाँ पे लिख दिया सर काम को ए ने प्रारंभ किया। हम बोले बहुत बढ़िया, और काम करना कैसे है सर? काम हमको अल्टरनेट वे में करना है। बहुत बढ़िया, अल्टरनेट का मतलब होता है मेरे दोस्त, आज अगर हम काम करने गए तो अगले दिन आप जाओगे, फिर उसके बाद हम जाएंगे, फिर आप जाओगे। बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए ध्यान से बोला सर कितना दिन लगेगा? हम बोले बता रहे हैं, देखो यहाँ पे ए पहले दिन गया होगा मेरे दोस्त, तीन काम कर लिया होगा, बी गया होगा दूसरे दिन तो कितना काम कर लिया दो। इसका मतलब क्या देखे सर? हम बोले बोलो क्या देखे सर, ये दो दिन में, पहला दिन और दूसरा दिन, सर ये दो दिन में ना, हम बोले हाँ सर ये दो दिन में कितना काम करने के लिए लोग पांच, सर वो काम कितना करवाना छह, तो क्या पांच के टेबल में छह तीस आता है क्या? हाँ सर आता है ना। हम लोग कैसे आता है? तो सर कुछ नहीं करना है, इधर भी आपको छह से गुना कर देनी है और इधर भी आपको क्या करना है छह से गुना कर देनी है। कितना होगा छह दिन बारह, सर बारह दिन में कितना हो गया तीस काम। तो मेरे दोस्त याद रखिएगा कि ए और बी के द्वारा इस तीस काम को करने में कितना समय लगा बारह दिन, जो देख लो कौन सा ऑप्शन है आपके लिए बारह। तो हमने क्या किया दो दो यहाँ पे फिर समझिएगा, दो काम को पांच दिन में, तो आप छह छह से गुना करके भी हम टिक कर सकते थे बारह दिन। बात समय आया क्या? हम बोले ठीक है सर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए ये आप सवाल, इस पे एक सवाल मैं आपको होमवर्क के तौर पे दूंगा, मैं आप जरूर सारे बच्चे कमेंट करिएगा कमेंट बॉक्स में। मैं जानना चाहता हूं कि अल्टरनेट के कौन सा आपको क्लियर हुआ या नहीं हुआ। ये सवाल मैं स्पेशली आपके लिए होमवर्क के तौर पर रखा हूं ताकि कमेंट बॉक्स में सारे बच्चे कमेंट जरूर करिएगा, कोशिश करिए मेरे दोस्त।
ठीक है, चलिए ये सवाल जो आपको दिख रहे होंगे ना, ये ये सवाल आप देख पा रहे हैं ना, ये जल्दी से आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये आपके लिए होमवर्क के लिए हम ला के रखे तो मुझे पता है एक सवाल मैं आपको दूंगा। ठीक है, जल्दी अगला सवाल। ठीक है, एक बहुत बेहतरीन सवाल है। कुछ सवाल ऐसे भी होते हैं आपके पेपर में जिस क्वेश्चन को गाइज आप लोग को एफिशिएंसी से शुरू करनी पड़ती है और ऐसे सवालों को के लिए आपको थोड़ा सावधान रहनी होगी। जैसे यहाँ पे क्या बोला है समझिएगा, ए बी से तीन गुना अच्छा काम करने वाले व्यक्ति हैं। यहाँ पे अच्छा काम करने का मतलब है कि ए की काम करने की रफ्तार बी से तीन गुना ज्यादा है। समझ में आया क्या? अच्छे का मतलब बिहेवियर से नहीं होता, काम करने की रफ्तार से होता है। इसका मतलब सर ये काम करने की रफ्तार को तो आपने एफिशिएंसी कहा था, हम बोले कहा था ना, हाँ, तो ये इसका मतलब ये सवाल एफिशिएंसी से शुरू की जा रही है। ठीक है सर, आइए बात कर लेते हैं। ए है, ये बी है, काम करने की रफ्तार को एफिशिएंसी बोलते हैं। हम बोले हाँ, इस थ्री इस टू क्या हो जाएगा, ये वन हो जाएगा। एक बात आप लोग याद रख लीजिएगा कि टाइम जो होती है, समझ लीजिए यहाँ पे थ्योरी का जो इस्तेमाल होगा बोलते चलूंगा। टाइम गाइस याद रखिए एफिशिएंसी का क्या होता है, इनवर्स नेचर का होता है। ठीक है, अब यहाँ पे समझिए ए और बी दो व्यक्ति है, अगर इसकी एफिशिएंसी का मान लीजिए, अगर इसका टाइम का अनुपात अगर एक अनुपात दो है तो इसका एफिशिएंसी को क्या करना, पलट देना, दो अनुपात कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। तो जो भी एफिशिएंसी और टाइम का रेशियो का एक दूसरे का इनवर्स नेचर का होता है, ये बात याद रखिएगा, आने वाले वक्त में इसको हम लोग इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, चलिए समझ सर, इसका मतलब यहाँ उल्टा कर सकते हैं कि टाइम का हम यहाँ कर लीजिए, तो ये एक अनुपात कितना हो जाएगा, तीन। अब थोड़ा ध्यान सुनिए सवाल में, सवाल बोला कि ए जो है सो बी से तीन गुना फास्ट काम करता है, इसलिए उसको इस काम को करने में बी की तुलना में देख लीजिए क्या बोला है कि 40 दिन जो है सो कम समय लगता है। हम बोले 40 दिन कम लगता है, हम बोले अच्छा हमको रेशियो के हिसाब से 40 दिन तो नहीं दिख रहा है, हम बोले कितना दिख रहा है रेशियो के हिसाब से ए को अगर एक दिन लगेगा, बी को तीन दिन लगेगा, मतलब कितना कम लगेगा बोलोगे सर, ये हमें दो दिन कम लगेगा। सर रेशियो के हिसाब से ये दो दिन कम लगेगा। सवाल बोला नहीं सर दो दिन नहीं चालीस दिन कम लग रहा है। हम बोले मेरे दोस्त ये हमारा दो का मान ही कितने बराबर होगा, उसका चालीस दिन के बराबर होगा। और यहाँ से गाइज एक रेशियो का मान बता सकते हैं, हम बोले हाँ सर एक रेशियो का मान जो होगा वो बीस दिन होगा। इसका मतलब यहाँ से एक बात तो कंफर्म हो गया, हम बोले क्या कि एक रेशियो का मान बीस आ गया। तो यहाँ पर एक बार देखिए आप क्या ये, ये एक रेशियो का मान इसका मतलब कितना बीस, तो ए को बीस दिन लगता होगा और यहाँ पर गाइस तीन रेशियो का मतलब बीस दिया कितना साठ। तो सर यहाँ से एक बात कंफर्म क्या हो गया कि ए किसी काम को 20 दिन में करती है तो बी किसी काम को 60 दिन में करती है। सर अभी ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हम किसी क्वेश्चन में टोटल work को और एफिशिएंसी ढूंढते हैं। एफिशिएंसी तो दे दिया, टोटल work अभी भी निकालने का कोई रास्ता नहीं है। सर रास्ता ढूंढोगे क्या? हम बोले चलो ढूंढ देते हैं आपके सामने में, टेंशन ना लो। ठीक है, चलिए कैसे करते हैं देख लीजिए फटाफट से। सर अब वो पुराना सवाल हो गया, हम बोले हाँ क्यों, ए किसी काम को 20 दिन में और बी किसी काम को गाइस कितना दिन में, 60 दिन में। ये एफिशिएंसी हम निकालने के एलसीएम ले लो, एलसीएम लेंगे सर कितना होगा 60, और ये 60 क्या हो जाएगा हमारा टोटल work. बात समझा क्या? हम बोले हाँ सर आप निकल गया, हम बोले हाँ निकल गया। और सवाल बोला कि सर अगर दोनों है ना, लिखा है कि in how many days will B finish that work, sir B इस काम को कितना दिन में फिनिश करेगा। हम बोले मेरे दोस्त बी की एफिशिएंसी यहाँ पे देख लो कितना है सर, एक है यहाँ पे। हम बोले ठीक है एक से भाग दे दो, क्योंकि यहाँ पे टाइम आपको पूछा, हम बोले हाँ टाइम बराबर टोटल work कितना है साठ और एक की एफिशिएंसी बी की एफिशिएंसी वन है, भाग दे दो तो आंसर कितना होएगा साठ दिन।
एक ही बात है, अब आंसर देख सकते हैं कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर गाइस कौन सा है, सी है, ठीक। तो इस तरह के भी उम्दा सवाल हो सकते हैं, पेपर में बन सकते हैं, तो कहीं ना कहीं इसके लिए अवेयर रहनी पड़ेगी। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे आएगा, फटाफट से इसको क्या कर लीजिए, आप कॉपी कर लीजिए, ठीक है। ये सब काम देखिए, एक सवाल आपका आता है काम पे। अगर गाइज मेरे दोस्त अगर आप काम करते हैं तो आपको काम के बदले में क्या दिया जाता है, आपको पैसा दिया जाता है। क्या दिया जाता है आपको, पैसे दिए जाते हैं, ठीक है। तो ये बात को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है सर। चलिए तो अब देखते हैं सर किस तरह के सवालों करेंगे, एक ही बात। और काम देखो, पैसे को हमेशा काम के आधार पर बांटा जाता है, ना कि एफिशिएंसी के आधार पर। हाँ, अगर किसी क्वेश्चन में मेरे दोस्त अगर नहीं दिया गया क्या एफिशिएंसी, अगर यदि काम नहीं दिया गया तो उसके एफिशिएंसी के आधार पर पैसे को बांटने का काम करेंगे। चलिए शुरू कर लेते हैं सर। क्या बोला यहाँ पे देखिएगा, ए और बी किसी काम को कितने दिन में कर सकता है, ए ने 10 दिन में, बी ने कितना दिन में, 15 दिन में। याद रखिएगा सर इसका क्या हो जाएगा, हम एलसीएम कितना होगा, हम बोले 30 हो जाएगा। 30 मतलब टोटल work कितना हो जाएगा हमारा 30। आइए सर एफिशिएंसी के बारे में बोलोगे, हम बोले हाँ बाबू ये 3 हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा हमारा 2 हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा हमारा एफिशिएंसी। सवाल ने बोला कि सर ये लोग 5 दिन तक लगातार काम किया दोनों ने मिलकर। हम बोले अच्छा ए और बी मिलकर कितना दिन काम किया, 5 दिन। हम बोले ठीक है समझ लीजिए यहाँ पे सर ये ए और बी ने 5 दिन काम किया। हम बोले हाँ कितना काम किया होगा, रुक जाइए सर ये दोनों मिलकर के एक दिन में कितना काम करेगा, 3 और 2 कितना 5, और 5 दिन में कितना काम कर लिया, 5 से गुना कर दो सर 25 काम कर लिया। हम बोले इसका मतलब समझिएगा 30 काम था, 25 काम तो यही दोनों कर दिया, कितना दिन में, 5 दिन में। तो सर काम बच कितना गया होगा, सर 5 काम बच गया। और ये लोग क्या किया उसके बाद 5 दिन के बाद दोनों छोड़ करके चला गया। सर उसके बाद क्या होगा बताओगे, हम बोले सुनो इसके बाद क्या किया गया, सी आया और बचा हुआ काम रेस्ट work जो है सो सी ने 2 दिन में क्या कर दिया, फिनिश। मतलब बची हुए 5 काम को सी ने कितना दिन में किया, 2 दिन में फिनिश किया। तो सवाल बोला था कि, और आप सुनो ये टोटल काम को करने के लिए इन लोगों को 4500 रुपया दिया गया था। तो बोला सर सी को 4500 में कितने पैसे मिलेंगे, हम बोले याद रखिए पैसे हमेशा उसके काम के आधार पे मिलती है, जो जितने यूनिट काम किया उसको उतने यूनिट का पैसा मिलेगा। तो सर यहाँ पे सी कितना यूनिट का काम किया, हम बोले 5, तो सी को 5 यूनिट का काम मिलेगा, ये पैसा मिलेगा। ये सर ये 2 दिन में किया, इसका क्या काम है, हम बोले इसकी कोई काम नहीं है, आप 2 दिन में करो या 2 महीने में करो या 2 साल में करो, आपको पांच काम का पैसा मिलेगा। सर कैसे निकाले, हम बोले बता देते हैं। देखो यहाँ पे टोटल कितना मिला था 4500। हम बोले क्यों मिला था, अरे सर ये 30 काम को करने के लिए। हम बोले इसका मतलब समझिए 30 काम को गाइस अगर आप 45 दिए कितना पंद्रह, तीस काम के लिए आपको कितना पैसा दिया गया, अरे सर 1500 दिया गया, कितना 4500 सॉरी, ठीक है 4500 दिया गया है। हम बोले ठीक गुड 4500 है यहाँ पे देख लीजिएगा, ठीक है। हम बोले एक चीज बताओ कि 30 काम को 4500 तो एक काम का कितना हो गया किराया, सर 150। तो हम बोले एक चीज बताओ सी कितना काम किया, अरे सर सी तो 5 काम किया है। तो हम बोले 5 काम का कितना पैसा हो जाएगा सर, 5 गुने डेढ़ सौ कर देंगे हमारा होगा 750। तो याद रखिएगा कि सी को जो हिस्सा होगा 750। ज़्यादातर बच्चे इसमें से 1500 भी कर सकते थे, जो गलत है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए तो इस तरह से टाइम एंड work को हम गाइस यहीं पे फिनिश करना चाहूँगा। ये उम्दा सेशन रहा और इसके बाद मुझे नहीं लगता कि कोई आपको डाउट आने वाली है, ठीक है। चलिए स्क्रीनशॉट ले चुके होंगे आप लोग। इसी में छोटा सा एक टॉपिक है पाइप एंड सिस्टम। मुझे लगता है आपको पाइप एंड सिस्टम भी आ गया। क्यों? क्योंकि टाइम एंड work और पाइप एंड सिस्टम कोई अलग अलग टॉपिक नहीं है, दोनों सेम टॉपिक है। टाइम एंड work का एक स्पेशल एप्लीकेशन है, बस यहाँ पर एक बात समझना होगा, क्या एक नेगेटिव work की कॉन्सेप्ट यहाँ पे ऐड हो जाती है। सर ये नेगेटिव work क्या हो जाती है, हम बोले इतना समझिएगा कि यहाँ पर पाइप एंड सिस्टम में क्या होगा कि एक कोई टंकी होगी जिसको कोई पाइप भरने का काम करेगी। इसमें से गाइस कुछ ऐसे पाइप होता है जिस टंकी को खाली करने का भी काम करती है। तो गाइस जो टंकी खाली करेगी जो पाइप, उसकी जो एफिशिएंसी होती है वो नेगेटिव में लिया जाता है। बस इतनी सी आपको फर्क पड़ेगी और कहीं भी कोई टॉपिक में कोई अंतर नहीं है। एक दो सवाल भी इसका हम लेकर के सेशन को फिनिश करेंगे, ठीक है, क्योंकि टाइम एंड work जो समय आ गया पाइप एंड सिस्टम दोनों सेम प्रोसेस से बनती है। आइए चलिए बात कर लेते हैं सर। हम बोले हाँ ठीक है। बोला सर दो टेप यहाँ पे समझिएगा, नहीं दो जो है नल लगे हुए हैं एक टंकी में। सर एक जो है सो इसको भर सकती है 80 मिनट में, दूसरा भर सकती है इसको 120 मिनट में। हम बोले ठीक है, सेम प्रोसेस है जो आपको टाइम एंड work में है। पहला पाइप को ए नाम दे दिए जिसका टाइम है एक अस्सी और दूसरा का हम टाइम दिया 120। इसको हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं सर, इसको लिख सकते हैं। हम बोले इसका एलसीएम बता दीजिएगा क्या, हम बोले इसका एलसीएम ले सकते हैं कितना, 240। कितना ले सकते हैं, 240। और ये हो जाएगी आपकी टोटल work नहीं, अब हम लोग टोटल कैपेसिटी बोलेंगे। कैपेसिटी मतलब सर जितना पानी टंकी ले सकती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं मेरे दोस्त, कैपेसिटी बोलेंगे। बहुत बढ़िया सर, एफिशिएंसी निकल जाएगा। हम बोले हाँ निकल जाएगा। तो एफिशिएंसी समझिएगा ये हो जाएगा तीन और ये हमारा कितना हो जाएगा दो। बात समझ आया क्या? हम बोले हाँ सर एफिशिएंसी हमारी आ चुकी है। अब देखिए दोनों का दोनों भरने वाली है, इसलिए एफिशिएंसी किसी का नेगेटिव नहीं लेंगे, पॉजिटिव। इसका मतलब ए जो है सो तीन यूनिट पानी भरती है और बी जो है सो इसको दो यूनिट पानी भरने का काम करती है, ठीक है। आगे लिखा in how much time will they fill the tank when open together. Hindi में बोलता है कि सर अगर वो दोनों को एक साथ छोड़ देंगे चला करके कितने देर में टंकी भर जाएगी। ये पुराना अंदाज हो गया। बोला सर क्या, हम बोले टंकी ए, ए पाइप ए और बी को भरने में कितना लगेगा। हम बोले सर टाइम पूछा, हम बोले हाँ टोटल work ऊपर लिखा जाएगा। हम बोले टोटल work का मतलब टोटल कैपेसिटी 240, आज दोनों मिलकर भरेगा मतलब दोनों की एफिशिएंसी से क्या करना, भाग दे देना है, ठीक है। कोई खाली करने वाला यहाँ टंकी नहीं था। हम बोले ठीक है सर आइए बात करते हैं, पाँच से भाग दे दीजिए सर। 240 को अगर हम पाँच से भाग देते हैं तो क्या हो जाएगा, पाँच चौका बीस और पाँच अठी चालीस, मतलब अड़तालीस मिनट लगेगा। देख लीजिएगा ऑप्शन नंबर कौन सा गाइस आपके अड़तालीस मिनट, देख लीजिए बी। तो सेम है कि नहीं बताइएगा। इसलिए टाइम एंड work और पाइप एंड सिस्टम में बहुत ज्यादा अंतर आपको देखने को नहीं मिलेगा। आइए आपके सवाल आपके स्क्रीन पे अगला रहेगा, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। क्या है सर देख लीजिए, बोला यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि यहाँ पर एक खाली करने वाला भी पाइप रख दिए ताकि आपको खाली करने वाले पाइप की जो एफिशिएंसी नेगेटिव कैसे होती है और क्यों होती है इसकी समझ डेवलप हो सके। चलिए सर बात कर लेते हैं। हम बोले बोलिए बात करते हैं। पाइप ए जो है सो किसी टंकी को 20 मिनट में भर सकती है। हम बोले ठीक है लिखते चलिएगा, भर सकती है मतलब ये पॉजिटिव काम करेगी। सर एक पाइप बी है जो इसको 30 मिनट में भर सकती है और एक पाइप गाइज यहाँ पे सी है जो इस टंकी को खाली कर देगी एक घंटे में। तो यहाँ पर यूनिट कन्वर्जन का विशेष ख्याल रखिए, एक घंटे का मतलब होता है 60 मिनट। अगर सब कुछ मिनट में है तो इसको भी मिनट में रखिएगा। दिमाग में नहीं आता है यहाँ पे नेगेटिव लिखना, नेगेटिव का मतलब ये खाली करने वाला टंकी है, ठीक है। सर इसका टाइम यहाँ पे दिख गया, हम बोले हाँ टाइम दिख गया। सर इसको क्या करना चाहिए, हम बोले इसका एलसीएम ले लीजिए एक सौ बीस हो जाएगा, हालांकि साठ भी हो जाएगा, साठ से ही काम चल जाएगा, एक सौ बीस क्यों लोगे आप, ठीक है। चलिए ध्यान सुनिएगा, सर ये क्या हो जाएगा, 60 हो जाएगा और ये हमारी टोटल कैपेसिटी हो जाएगी। देखते रहिए सवाल कितनी उम्दा होती है, समझिएगा। सर ये एफिशिएंसी निकल गया, हम बोले हाँ ये हो जाएगा हमारा 3, ये हो जाएगा हमारा 2 और ये हमारा कितना हो जाएगा 1। लेकिन ये माइनस लगाने मत भूलिएगा वरना आंसर गलत आएगा। ये जो पाइप ये होती है कि खाली करने वाला पाइप होती है जिसकी एफिशिएंसी हमेशा देखिए नेगेटिव लेना है। सवाल क्या बोला समझते हैं। बोला if all the pipes have be turn on at the same time, बोला सर अगर सभी पाइप को हम एक साथ अगर के चालू करके छोड़ देंगे तो कितना समय लगेगा, ठीक है। हम बोले ठीक है सर चलिए बात कर लेते हैं। एक साथ का मतलब है याद रखिएगा सेम सवाल है पिछला वाला। हम बोले ठीक है टाइम ए बी और सी को, ठीक है। हम बोले ठीक है सर। सर टोटल जो है सो कितने कैपेसिटी है 60, तीनों मिलकर भरेगा। हम बोले हाँ, इस वजह से दो भरेगी या खाली करेगी। चलिए सर इसको हम क्या ले लेंगे, हम बोले इसको ले लेंगे हमको 3 प्लस 2, लेकिन ये माइनस वन लिखने मत भूलिएगा, इसको कोई जोड़ मत दीजिएगा क्योंकि वो टंकी खाली करेगी। सर 3 और 2 में एक घट गया कितना हो गया 4, तो सर 60 को अगर 4 से डिवाइड करेंगे उम्मीद करते हैं 15 आएगा, तो ये 15 मिनट आप देख लीजिए कहाँ पे आंसर है, आप देख सकते हैं सर ऑप्शन नंबर सी। तो इस तरह के सवाल अगर आते हैं तो इसको आप हैंडल प्रॉपर वे में कर लीजिएगा, ठीक है। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। अगला एक और सवाल है, एक सवाल होमवर्क भी मैं आपको देने वाला हूँ। सर ये भी एक सवाल है, हम बोले हाँ बहुत आसान सवाल है सर, ये कैसे सवाल है देख लीजिए, अभी कुछ भी नहीं है सवाल अगर आप बात करते हैं। बोला सर दो पाइप है ना, एक तालाब को 12 घंटे में भर सकते हैं, यदि पहला पाइप अकेले इसे 20 घंटे में भर सकता है, दूसरा पाइप इस तालाब को कितने घंटे भर सकते हैं, फिर टाइम एंड work का सवाल है, देख सकते हैं, ठीक। कहीं भी कोई अंतर है क्या नहीं सर। दो पाइप मतलब ए और बी मिल करके देख सकते हैं सर ये 12 घंटे, और ये दूसरा पाइप जो है सो कौन सा है आपका सर, दूसरा पाइप हमारा कौन है बी, जो मान लो पहला पाइप, मान लो पहला पाइप मतलब ए है, सॉरी इसको आप लिख सकते हैं ए, देख लीजिए एक बार, पहला पाइप कौन है हमारा ए, ये अकेले भर सकते हैं कितना 20 में, देख लीजिए इसको क्या करते हैं एलसीएम सर, ये एलसीएम कितना हो जाएगा हमारा 60 है, और ये हो जाएगी हमारी टोटल कैपेसिटी। सर इसकी एफिशिएंसी बोलिएगा क्या, हम बोले एफिशिएंसी 60 से डिवाइड बारह से करो 5 बार में, 20 से करें 3 बार में। एक बात यहाँ पे एहसास हुआ होगा, हम बोले क्या अगर ए का एफिशिएंसी अकेले 3 है और ए बी मिल करके 5 है, मतलब सर बी का एफिशिएंसी हमको साफ साफ दिख रहा है 2 होगा, देख लो ना 5 में से 3 घटाओ कितना हो जाएगा 2, और ये क्या हो जाएगा एफिशिएंसी ऑफ किसका निकला बी। और सवाल वही पूछा भी था कि दूसरे पाइप को इस तालाब को भरने में कितना समय लगेगा, हम बोले कुछ नहीं है 60 को भाग दे दो, बी पाइप को कितना समय लगेगा, मतलब 60 को गाइज आप देख सकते हैं 2 से डिवाइड कर देंगे तो लगेगा कितना 30 घंटे। तो 30 घंटा ऑप्शन कौन सा, ऑप्शन नंबर सी। उम्मीद करते हैं कि ये पाइप का भी चीजें कॉन्सेप्ट क्लियर ही रहा होगा, ठीक है। चलिए एक सवाल यहाँ पे और भी हम बात कर रहे हैं, हम लोग अभी तक ये समझ में आता है कि सर चेन रूल होता है क्या, chain rule pipe and system में भी लगता है, हम बोले हाँ यहाँ भी लगती है। और एक सवाल में है ना, इसको हम क्या कर सकते हैं आगे बढ़ाते हुए आगे खत्म करूंगा इसको, ठीक है। क्या है सर देख लीजिए, बोला कि समान क्षमता वाले जो है सो नौ नल नाइन जो है सो ये टाइप है, जो है सो एक क्या है कि एक पानी को जो है सो टंकी के पानी के टंकी को 20 मिनट में भर देते हैं, ठीक है। हम बोले ठीक है सर, ये नाइन नल जो है सो इसको 20 मिनट में क्या कर सकते हैं फिल कर देंगे। आगे लिखा है उसी पानी के टंकी को 15 मिनट भरने के लिए कितनी क्षमता वाली कितने नलों की आवश्यकता होगी। एम वन डी वन के अलावा कुछ नहीं लग रहा है। तो नौ अगर टंकी, नौ देखिए समझिए, नौ नल जो है सो बीस मिनट भर सकती है, तो सेम टंकी को यानी सेम काम किया जाएगा। तो मान लीजिए कि एक्स नल होंगे और इसको पंद्रह मिनट भरवाना है आपको, हम बोले ठीक है सर, आइए कैंसिल करके देख लीजिए एक्स का क्या मान आ सकता है। हम बोले क्या आ सकता है, हम बोले पाँच से करा दीजिए कितना बार में, तीन बार में, पाँच से कराइए कितना बार में, चार बार में, तीन से करा दीजिए कितना बार में, तीन बार में, चार तीन बारह, मतलब सर ये बारह नल लगाना पड़ेगा सेकेंड वाले केस में। तो आंसर देख लीजिए बारह कहाँ पे, ऑप्शन नंबर कौन सा है, बी। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि अभी अभी से बाहर कोई सवाल आपको देखने को नहीं मिलेगा, आप प्रैक्टिस करिए, ठीक है। और एक सवाल मैं आपको होमवर्क के तौर पे जरूर दूंगा, एक बहुत आसान सा सवाल है, देख लीजिए इस तरह के सवाल पेपर में आ जाए तो मैं चाहता हूं कि एक बार आप लोग दो सवाल दे रहा हूं गाइस, कमेंट बॉक्स में आप जरूर करिए। अगर आप सिंसियर बच्चे हैं, अगर आप एसआई की रियल में तैयारी कर रहे हैं तो एक उम्दा सेशन रहा होगा आपके लिए। सेशन कैसा रहा जरूर कमेंट करके आप लोग जरूर बताइए कि सेशन कैसा लगा, ताकि आपके लिए और भी वीडियो में लेते हैं कि हम लोग क्या करेंगे, पूरे Competition Community टीम लेकर के आएगी, ठीक है। तब तक ले गाइस, जय हिंद, जय भारत।